नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें कवर की जा रही हैं। और आपको बता दूं, स्टेट PCS में आप लोग किसी भी PCS, स्टेट PCS की तैयारी करते हो, जैसे आपका mppsc हो गया, UPPCS हो गया, बिहार PCS हो गया, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, आप लोग देखते होंगे कि UPSC की तर्ज पर स्टेट अपने यहाँ PCS का एग्जाम करवाते हैं। तो उसकी मुख्य परीक्षा में और प्रीलिम्स में ये क्लासें आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और आप में से कई लोगों के ये भी सवाल रहते हैं, क्या जो वनडे एग्जाम होते रहते हैं स्टेट लेवल पर, आप लोग देखते हैं कि शिक्षक भर्ती होती रहती हैं और कांस्टेबल के होते रहते हैं, दरोगा के होते रहते हैं और भी इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं, या सेंट्रल लेवल पर Ssc, Bank, railway के होते रहते हैं। तो यकीन मानिए अगर आप लोग इन क्लासों को कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कोई भी क्वेश्चंस बाहर नहीं जाने वाला है। बहुत ही विस्तार से हम लोग बात कर रहे हैं। और लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोगों ने आधुनिक भारत में अंतिम चैप्टर पिछली क्लास में देखा था, भारत में विभिन्न संस्थाओं का विकास किस तरह से हुआ है, उसका एक ओवरव्यू ले लिया था। आज की इस क्लास में हम लोग किसान और जो आदिवासी आंदोलन हुए हैं उन पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। और मुझे लगता है कि अगर इससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपकी परीक्षा में तो कोई भी क्वेश्चंस का आंसर नहीं छूटेगा आपका, ठीक है। और आप लोग एक काम कर ही लीजिए, पुराने क्वेश्चंस पेपर आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर और उसका सिलेबस आपके पास हर हाल में होना चाहिए। और उसे हर हाल में अपने पास रखना ही नहीं है, कम से कम दो से चार बार उसे जरूर आप लोग पढ़िएगा, समझिएगा, मूल्यांकन कीजिएगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और कौन सा टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। और किसान और आदिवासी जो भी आंदोलन होते हैं, या फिर और देखिए किसी भी तरह का आंदोलन हो, चाहे स्टूडेंट का आंदोलन हो या आप देखिए और भी आपके आंदोलन होते रहते हैं, ये क्यों होते हैं आखिर? आप देखिए अगर किसानों के विरुद्ध में आप लोग कोई कृषि कानून ला रहे हैं, या फिर आप देखिए उनकी समझ में नहीं आ रहे हैं, या आप देखिए उनके खिलाफ कोई नीतियां ला रहे हैं आप लोग, उनकी आप देखिए कृषि खेती किसानी में आप लोग हस्तक्षेप कर रहे हैं, तो किसानों में गुस्सा होगा और किसान आंदोलन करेंगे। और इसका ताज़ा उदाहरण आप लोगों ने देखा होगा, तीन कृषि कानून आए हुए थे और एक लंबे समय तक हमारे देश में आंदोलन चला किसानों का और शांतिपूर्वक चला। और जो शांतिपूर्वक आंदोलन चलता है वो आप सभी जानते हैं कि उसमें सफलता मिलती है, हर हाल में मिलती है। उसके बाद तीनों कृषि कानून सरकार को वापसी भी लेने पड़े। तो इसमें हम लोग देखिए जो भी आपका आदिवासी आंदोलन है उनका स्वरूप किस तरह का रहा है, उसका महत्व क्या था, विशेषताएं क्या थी, या फिर आप देखिए जो कृषक आंदोलन हुए हैं, कृषक विद्रोह विद्रोह हुए हैं, उनका स्वरूप कैसा था, महत्व क्या था, आप समझ रहे हैं। इस पर हम लोग तमाम बात करने वाले हैं।
और इन सभी क्लासों के लिए आपकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है और जिसका नाम UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से उसका नाम रखा गया है। वहां जाकर आप लोग क्रम से क्लासें देख सकते हैं। अभी तक आपने देखा है कि हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास देख चुके हैं, मध्यकालीन भारत का इतिहास देख लिया है, अब आपका आधुनिक भारत का इतिहास चल रहा है। आने वाली क्लासों में हम लोग संविधान पर भी बात करेंगे, आपका भूगोल भी देखेंगे हम लोग, अर्थव्यवस्था भी देखेंगे हम लोग, विज्ञान भी देखेंगे हम लोग। तो चलिए किसान और आदिवासी आंदोलन को देख लेते हैं हम लोग। धार्मिक एवं आदिवासी विद्रोह देखिए आप लोग, और इसमें आप लोग देखेंगे कि प्लासी की लड़ाई से लेकर सिपाही विद्रोह तक के मध्य का काल सर्वथा शांति और समझौते का काल नहीं था। इन सौ वर्षों के अंतर्गत भारत में ब्रिटिश शासन की नींव पड़ी और राज्य का विस्तार हुआ था और लॉर्ड डलहौजी के काल तक के शासन की प्रकृति यह स्पष्ट कर रही थी कि विदेशी शासन ने नए नए परिवर्तन लाकर नागरिकों, सामंतों और सैनिकों का शोषण, केवल शोषण शोषण किया है। और आप देखिए कि वो अपने फायदे के लिए जो भी नीति लाते थे, जो भी कानून लाते थे, उनका कोई जन कल्याण नहीं था। आप देखिए कि हमारे देश में कभी भी जो आदिवासी रहे हैं उनके क्षेत्र में आप देखिए कभी भी हस्तक्षेप नहीं किया गया, फिर चाहे किसी भी राजा का शासन रहा हो, लेकिन अंग्रेजों ने उन्हें भी नहीं बख्शा। उनके क्षेत्र में भी आदिवासियों के जीवन में भी आप देखिए उन्होंने क्या डालना शुरू कर दिया, बाधाएं डालनी, उनके सामने समस्याएं खड़ी करना शुरू कर दी, हस्तक्षेप शुरू कर दिया। तो आप देखिए आदिवासियों ने भी अपना आंदोलन, उन्हें भी गुस्सा आया, वो भी आप देखिए आंदोलन करने लगे। विदेशी शासन ने शोषण के कई तरीके अपनाए थे और किसानों तथा व्यापारियों पर कड़े कर लगा, लगाए गए, यानी कि टैक्स लगाए गए। स्थानीय शासन पर कब्जा जमाया गया था और पिछलित अर्थव्यवस्था में परिवर्तन लाकर देश के व्यापार, उद्योग और कृषि को हस, हसोन्मुख किया और ग्रामीण व्यवस्था छिन्न भिन्न कर डाली और शासन की शोषक प्रवृत्ति ने भारत को विदेशी सत्ता के विरुद्ध संघर्ष एवं विद्रोह करने के लिए बाध्य किया और अपने सौ वर्षीय शासन अवधि में सरकार अशांत बनी रही। बंगाल और पूर्वी भारत के क्षेत्र में आप देखेंगे कि पश्चिमी भारत और दक्षिण भारत ने भारत ने अंग्रेजों के विरुद्ध सिर उठा लिया, यानी कि आप देखिए उनके सामने खड़े हो गए और मुसलमानों ने अपने नेता सैयद अहमद के नेतृत्व में जिहाद के जरिए ब्रिटिश शासन को चुनौती दी और मुसलमानों का यह आंदोलन बहावी आंदोलन के नाम से आप लोग जानते हैं। और ये आपसे पूछा जा सकता है कि बहावी आंदोलन किनसे संबंधित था? मुसलमानों से। सिपाही विद्रोह के पूर्व बहावी आंदोलन भारत का एक बड़ा आंदोलन था और जिसने अंग्रेजों की सत्ता का कड़ा प्रतिरोध किया और इन प्रतिरोधों, विद्रोहों और आंदोलनों के पीछे निजी स्वार्थ की भावना तो थी और देश को मुक्त कराने का संकल्प भी था। और सत्रह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ छप्पन तक ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हुए जनजातीय विद्रोह का संक्षिप्त विवेचन इस प्रकार है। और आपको एक और बात बता देता हूं, आप लोगों ने पिछली क्लास में देखा होगा हमारे जो सैनिक थे उन्हें भी आप देखिए जो भर्ती की जाती थी उसमें भी भेदभाव किया जाता था। हमारे देश के किसानों से, से भी भेदभाव किया जाता था। जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती थी उनमें भी आप देखिए भेदभाव किया जाता था।
सन्यासियों का विद्रोह, सबसे पहले सन्यासियों का विद्रोह आप लोग देख लीजिए। और आप देखेंगे कि बंगाल पर अधिकार करने के पश्चात ब्रिटिश सरकार ने वहां नई अर्थव्यवस्था स्थापित की और जिसके कारण जमींदार, कृषक और शिल्पी आदि नष्ट हो गए। और शिल्पी कहने का मतलब होता है कारीगर, ठीक है, कारीगर होते हैं ना जो। 1770 के में बंगाल में भयंकर अकाल पड़ा। कब? 1770 में। इस अकाल को वहां के लोगों ने कंपनी के पदाधिकारियों की देन समझा और ब्रितानियों ने तीर्थ स्थानों में आने जाने पर कई प्रतिबंध लगा दिए और इससे सन्यासी लोग क्षुब्ध हो गए, यानी कि गुस्सा आ गया उन्हें। और सन्यासियों के इस अन्याय, सन्यासियों के इस अन्याय के विरुद्ध विरुद्ध विद्रोह किया और ये लोग शंकराचार्य के अनुयायी थे और उन्होंने जनता के सहयोग से कंपनी कोठियों और कोषों पर आक्रमण किया। इन लोगों ने कंपनी के सैनिकों के विरुद्ध बड़ी वीरता का प्रदर्शन किया और अंत में आप देखेंगे वॉरेन हेस्टिंग्स को एक लंबे अभियान के पश्चात इन विद्रोहों को दबाने में सफलता मिली। और इन, इस सन्यासी विद्रोह का उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में आपको देखने को मिलेगा। और ये आंदोलन कम से कम आवाज तो उठा रहे हैं। आप देखिए भले उन्हें दबा दिया जा रहा है, क्योंकि आप देखिए एकता नहीं थी और कुछ लोग आप देखें उन्हीं में से अंग्रेजों से मिले हुए थे। और ये आप देखिए कि लेकिन हमारे देश की आज़ादी में इनका भी योगदान है। शुरुआत बड़ी बात होती है, कोई शुरुआत तो करे। और आप देखेंगे फिर आपका आता है चुआर, चुआर और हो का विद्रोह। ये मिदनापुर जिले की आदिम जाति कि चुआर लोगों में अकाल और भूमि कर में वृद्धि और अन्य आर्थिक कठिनाइयों के विरुद्ध असंतोष यानी कि गुस्सा था और इन लोगों ने भी बगावत कर दी। और कैलापाल, ढोलका और वाराभूम के राजाओं ने सत्रह सौ अड़सठ में एक साथ विद्रोह किया और इस प्रदेश, प्रदेश में 18वीं शताब्दी के अंतिम दिनों तक उपद्रव होते रहे। और इस प्रकार छोटा नागपुर और सिंहभूम जिले के हो तथा मुंडा लोगों ने भी, बिरसा मुंडा के बारे में आप लोग सुने हैं, 1820 से 1822 तक एवं पुनः 1831 में विद्रोह कर दिया और कंपनी की सेना का मुकाबला भी इन लोगों ने किया और यह प्रदेश भी 1837 तक उपद्रवग्रस्त बना रहा। फिर आप देखेंगे अहोम विद्रोह, ये क्या था? तो कंपनी ने आसान, आसाम के अहोम, आसाम या असम के अहोम अभिजात वर्ग के लोगों को वचन दिया था कि बर्मा के युद्ध के पश्चात उनकी, उसकी सेनाएं लौट जाएंगी, जिसे कंपनी ने पूरा नहीं किया। और इसके अतिरिक्त ब्रितानियों ने अहोम प्रदेश, प्रदेश को भी कंपनी राज्य में सम्मिलित करने तक करने का प्रयत्न किया और परिणाम स्वरूप आम अहोम लोगों ने विद्रोह कर दिया, यानी कि उन्होंने आंदोलन कर दिया। और 1828 में उन्होंने गोमधर कुंवर को अपना राजा घोषित कर दिया और रंगपुर पर आक्रमण करने की योजना बनाई। कंपनी ने अपनी शक्तिशाली सेना के द्वारा इस विद्रोह का दमन कर दिया और अहोम लोगों ने 1830 ईस्वी में दूसरी बार विद्रोह करने की योजना बनाई, परंतु इस अवसर पर कंपनी ने शांति की नीति का पालन किया और उत्तरी आसाम, आसाम के प्रदेश व कुछ अन्य क्षेत्र महाराज पुरंदर सिंह को दे दिया है। यानी कि यहाँ आप देखेंगे ये आंदोलन भी खत्म हो जाता है।
फिर आप देखेंगे खासी विद्रोह। कंपनी ने पूर्व दिशा में जैंतिया और पश्चिमी में गारो पहाड़ियों के क्षेत्र पर अधिकार कर लिया और ब्रितानियों ने ब्रह्मपुत्र घाटी को सिलहट से जोड़ते जोड़ने हेतु एक सैनिक मार्ग बनाने पर बनाने का निश्चय किया और इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु बहुत से ब्रितानी, बंगाली अन्य लोगों लोग वहां भेजे गए। ना नकलों के राजा तीरथ सिंह ने इस कार्य का विरोध किया और गारो, खामपटी और सिंहपुर लोगों के सहयोग से ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और शीघ्र ही उसने लोकप्रिय आंदोलन का रूप ले लिया और 1833 में सैन्य कार्रवाई के पश्चात ही ब्रिटिश सरकार को इस विद्रोह का दमन करने में सफलता प्राप्त हुई। क्या हुई? सफलता प्राप्त हुई। फिर आप देखेंगे पागलपंथियों और फरेजियों का विद्रोह। उत्तरी बंगाल में करम शाह के कुछ हिंदू मुसलमान अनुयायी थे जो अपने को पागलपंथी कहते थे और करम शाह की मृत्यु के बाद उसके पुत्र उनके पुत्र टीपू को किसानों ने अपना नेता बनाया और टीपू ने जमींदारों के मुजारों किसानों पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और उन्होंने 1825 में शेरपुर पर अधिकार कर लिया और अपने अपने आप को राजा घोषित कर दिया और उसके नेतृत्व में गारो की पहाड़ियों तक उपद्रव हुए और इस क्षेत्र में 1840 से 1850 तक उपद्रव होते रहे। और फरेबी फरेजी लोग बंगाल के फरीदपुर के वासी हाजी शरीयतुल्लाह द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे। ये लोग धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में अमूलचूल परिवर्तन चाहते थे। शरीयतुल्लाह के पुत्र दादू मियाँ ने ब्रितानियों को बंगाल से बाहर निकालने की योजना बनाई और उन्होंने जमींदारों के मुजारों पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध किसानों को विद्रोह करने के लिए उकसाया और फरीजी उपद्रव 1838 से अठारह तक चलते रहे और अंत में इस संप्रदाय के अनेक अनुयायी वहाबी दल में शामिल हो गए। फिर आप देखेंगे कच्छ का विद्रोह। एक कच्छ तथा काठियावाड़ में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध असंतोष विद्यमान था, यानी कि गुस्सा थी और संघर्ष का प्रमुख कारण कच्छ के राजा भारमल और झरेजा के समर्थक सरदारों में व्याप्त रोष, गुस्सा। 1819 में ब्रिटिश सरकार ने भारमल को पराजित कर दिया और उसके स्थान पर उसके अल्पवयस्क पुत्र को शासक बना दिया और इस प्रदेश के शासन का संचालन करने हेतु एक पिति शासक परिषद की स्थापना की जो एक ब्रिटिश रेजिडेंट के निर्देशन में कार्य करती थी और इस परिषद द्वारा किए गए परिवर्तनों तथा भूमि कर में अत्यधिक वृद्धि के कारण लोगों में बहुत रोष यानी कि गुस्सा था और बर्मा युद्ध में ब्रितानियों की पराजय का समाचार मिलते ही इन लोगों ने विद्रोह कर दिया और भारमल को पुनः शासन बनाने की मांग की और ब्रिटिश सरकार ने इस विद्रोह का दमन करने के लिए लंबे समय तक सैनिक कार्रवाई की और 1831 में पुनः विद्रोह हो गया और तथा अंत में कंपनी ने अनुरंजन की नीति अपनाई। एक बात और बता दूं, आप देखिए किसी क्षेत्र में आंदोलन हो रहा है, विद्रोह हो रहा है, तो आप देखिए दूसरे क्षेत्र के लोगों में भी एक तरह से जागरूकता आती है कि अगर वो लोग कह सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं।
फिर आप देखेंगे बघेर, बघेरों का विद्रोह। ओखा मंडल के बघेरों में आरंभ से ही ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध रोष विद्यमान था और जब बड़ौदा के गायकवाड़ ने कंपनी की सेना के सहयोग से इन लोगों से अधिकार, अधिकार कर वसूल करने का प्रयत्न किया तो बघेरों ने अपने सरदार, किस अपने सरदार यानी कि एक तरह से आप कहिए राजा, अपने सरदार के नेतृत्व में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हथियार उठा लिए। और यही नहीं, उन्होंने अठारह सौ अठारह उन्नीस के बीच कंपनी अधिकृत प्रदेश पर हमला भी कर दिया और अंत में 1820 में यहाँ शांति स्थापित हो गई। फिर आप देखेंगे सूरत का नमक आंदोलन। सूरत का नमक आंदोलन, ब्रिटिश सरकार ने 1844 में नमक कर एक दो रुपये प्रति मन से बढ़ाकर आप देखेंगे एक रुपया प्रति मन कर दिया और जिसके कारण सूरत के लोगों में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध रोष फैल गया और यहाँ लोगों ने हथियार उठा लिए और उन्होंने कुछ यूरोपीय लोगों पर प्रहार भी किए और ब्रिटिश सरकार ने सशक्त विरोध को देखते देखकर अतिरिक्त कर हटा दिए। और इसी प्रकार 1848 में सरकार ने एक मानक, मानक नाप और तौल लागू करने का प्रयत्न किया तो यहाँ लोगों ने इसका बहिष्कार किया और इसके विरुद्ध सत्याग्रह भी किया और सरकार ने इसे भी वापस ले लिया। तो नम, सूरत का नमक आंदोलन हो गया। फिर आप देखेंगे कोल्हापुर एवं सावंतवाड़ी में विद्रोह। कंपनी की सरकार ने 1844 के पश्चात कोल्हापुर राज्य में प्रशासनिक पुनर्गठन किया और जिसके विरुद्ध वहां के लोगों ने, लोगों में भयंकर असंतोष उत्पन्न हो गया और गढ़कारी एक वंशानुगत सैनिक जाति थी जो मराठों के दुर्गों में सैनिकों के रूप में काम करती थी। कंपनी की सरकार, कंपनी की सरकार ने उनकी छंटनी कर दी, जिसके कारण गढ़कारी जाति के लोग बेरोजगार हो गए और विवश होकर उन्होंने ब्रितानियों के विरुद्ध यानी कि अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और गढ़कारियों ने समनगढ़ और भूदरगढ़ के दुर्गा पर, दुर्गों पर यानी कि किलों पर अधिकार कर लिया। इसे, इसी प्रकार सावंतवाड़ी में भी विद्रोह हुए और विस्तृत सैन्य कार्रवाई के पश्चात ही ब्रितानियों को विद्रोह का दमन करने में सफलता प्राप्त हुई। क्या हुई? सफलता प्राप्त हुई। देखिए एक बात और आपको यहाँ बता दूं, किसी भी विद्रोह के बारे में होता है तो उसका कारण क्या था, कब हुआ, किसके नेतृत्व में हुआ, ये सब पॉइंट आप लोगों को अपने पास याद रखना होगा। इन्हीं से क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। अब हम लोग देखते हैं विजयनगर के शासकों का जो विद्रोह हो रहा है। आप देखेंगे कि 1765 में कंपनी ने उत्तरी सरकार के जिलों को प्राप्त कर लिया और इसके पश्चात कठोरतापूर्वक कार्य किया और सत्रह सौ चौरानवे में कंपनी ने राजा को अपनी सेना भंग करने दे, कर देने की मांग की और उसे 3 लाख रुपए उपहार में देने हेतु बाध्य कर दिया। और जब राजा ने इन शर्तों को मानने से इनकार कर दिया तो कंपनी ने उसकी जागीर छीन ली।
और विवश होकर राजा ने ब्रितानियों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया, बगावत कर दी। और इस विद्रोह में उन्हें अपनी प्रजा तथा सेना का पूर्ण समर्थन प्राप्त था। और राजा ब्रितानियों के विरुद्ध लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए, यानी कि शहीद हो गए, यानी कि इनकी डेथ हो गई। इसके बाद कंपनी को सुदाई और उन्होंने राजा के बड़े पुत्र को जागीर वापस लौटा दी और धन की मांग भी कम कर दी। और इस इस प्रकार डिंडीगुल और मालाबार में पॉलीगर लोगों में ब्रितानियों का की भूमि कर व्यवस्था के विरुद्ध भयंकर असंतोष विद्यमान था और उन्होंने भी ब्रितानियों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और 1801 से लेकर 5 तक तक अब अभ्यर्पित अभ्यार्पित जिलों और आप देखेंगे कि उत्तरी अर्काट जिलों के पॉलीगारों का विद्रोह चलता रहा और इन पॉलीगारों के छूट-पूट छूट-पूट विद्रोह मद्रास प्रेसिडेंसी में भी 1856 तक चलते रहे, 1856 तक चलते रहे। फिर आप देखेंगे फकीर फकीर विद्रोह ये क्या था, तो आपको देखने को मिलेगा बंगाल में 1776 से 77 में शुरू हुआ था ये, और यह घुमक्कड़ मुसलमान धार्मिक फकीरों का गुट था और जिसके नेता थे मजनू शाह ने 1776-77 में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध विद्रोह करते हुए जमींदारों और किसानों से धन की वसूली की और मजनू शाह की मृत्यु के बाद चिराग अली शाह ने आंदोलन को का नेतृत्व किया और भवानी पाठक और देवी चौधरानी जैसे हिंदू नेताओं ने इस आंदोलन की सहायता की। तो फिर से आप लोगों को बता रहा हूँ, इन आंदोलनों से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। और आप लोगों को यकीन नहीं है तो आप लोग कम से कम 5 से 6 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, आपको यकीन भी हो जाएगा। वहाबी आंदोलन, वहाबी आंदोलन के संस्थापक अब्दुल वहाब थे और भारत में इस आंदोलन को सैयद अहमद राय बरेलवी 1703 से 1787 के कारण लोकप्रियता मिली और इनका आंदोलन भारत को अंग्रेजी प्रशासन से मुक्त कराने और मुस्लिम राज्य की स्थापना करने के लक्ष्य से प्रेरित था। और राय बरेलवी पर ज़्यादा प्रभाव दिल्ली के एक संत साहिब वली उल्लाह का था और इसलिए इस आंदोलन को वली उल्लाह आंदोलन के नाम से भी आप लोग जानते हैं। और सैयद अहमद इस्लाम में हुए सभी परिवर्तनों और सुधारों के विरुद्ध थे और यह एक पुनरुद्धार आंदोलन था और भारत में इसका प्रमुख केंद्र पटना था और इन्होंने पंजाब के सिखों के विरुद्ध जिहाद की घोषणा की थी। वहाबी आंदोलन मुसलमानों का मुसलमानों द्वारा मुसलमानों के लिए था। वहाबी आंदोलन के बारे में कहा जाता है कि यह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की तुलना में कहीं अधिक नियोजित और संगठित था। यानी कि आप देखिए कि एक तरह से एकता थी इसमें, एक रणनीति थी एक, आप देखिए।
वहाबी आंदोलन का चरित्र सांप्रदायिक अवस्था था, लेकिन इन्होंने हिंदुओं का कभी विरोध नहीं किया। और इस आंदोलन के अन्य महत्वपूर्ण नेताओं में बिला, बिलायत अली, इनायत अली, मौलवी कासिम, अब्दुल्ला आदि इसमें शामिल थे। तो इन नेताओं को भी आप लोग याद रखिएगा। ब्रितानियों को भय था कि वहाबियों को अफगानिस्तान अथवा रूस से सहायता प्राप्त ना हो जाए और 1860 के बाद ब्रिटिश सरकार ने वहाबियों का दमन करने के लिए सैनिक अभियान का आरंभ किया तथा सिथाना पर चारों ओर से सैनिक दबाव डाला गया और इसके अतिरिक्त भारत में वहाबियों पर देशद्रोह का आरोप भी लगाया गया। उनके विरुद्ध न्यायालयों में अभियोग भी चलाया गया। वहाबी आंदोलन बहुत समय तक चलता रहा। उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम बीस वर्षों तक उन्होंने सीमावर्ती कबीलों की सहायता की, परंतु इसके बाद यह आंदोलन धीमा होता चला गया और यह आंदोलन मुसलमानों को मुसलमानों द्वारा मुसलमानों के लिए ही चलाया गया था। इसका उद्देश्य भारत के, भारत को मुसलमानों के देश में परिवर्तित करना था। यह आंदोलन रूढ़िवादी विचारधारा के के कारण कभी भी राष्ट्रीय आंदोलन का रूप धारण नहीं कर सका और इसने देश के मुसलमानों में पृथकवाद की भावना प्राप्त की। आप देखिए कि आप लोग किसी भी धर्म, समाज या समुदाय के लोगों को छोड़कर कोई काम करते हैं तो उसमें सफलता मिलना कम ही, मतलब आप देखिए चांस रहते हैं। अब आप सोचिए कि इतने सारे आंदोलन हुए, सभी सफल क्यों नहीं हो पाए? उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी क्यों मिली? आप देखिए कि 1800 के आसपास आज़ादी मिल जानी चाहिए थी अगर इस तरह के आंदोलन चल रहे हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के आसपास, लेकिन आप देखिए तब भी फूट डली हुई थी। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस तक आते आते आपने देखा है कि जो भी इस समय का आंदोलन चल रहे थे, उन्नीस सौ बयालीस में आप देखिए हर इसमें समुदाय शामिल था। वो आप देखिए महिलाएं हों, पुरुष हों, या आप देखिए किसी भी जाति को हो, किसी भी धर्म के हों, तब जाकर हमें आज़ादी मिली। और इसलिए तो कहा जाता है कि इस आज़ादी में सबका योगदान है, चाहे वो किसी धर्म का हो, जाति का हो या वर्ग का हो। कूका आंदोलन, यह आंदोलन भी प्रारंभ में धार्मिक आंदोलन का के रूप में शुरू हुआ था, लेकिन शीघ्र ही यह राजनीतिक आंदोलन में बदल गया। और पश्चिमी पंजाब में कूका आंदोलन की शुरुआत भगत जवाहर मल के नेतृत्व में हुआ था। ये भगत जवाहर मल को आप लोग जरूर याद रखिएगा। जवाहर मल ने कूका आंदोलन की शुरुआत सिख पंथ में व्याप्त अंधविश्वास और बुराइयों को दूर करने के लिए किया था। और जवाहर मल के शिष्य बालक सिंह ने अपने अनुयायियों के साथ अपना मुख्यालय उत्तर पश्चिम में सीमांत प्रांत में स्थित हजीरा नामक स्थान को बनाया। और कूका आंदोलन कालांतर में पंजाब से अंग्रेजों का प्रभुत्व समाप्त कर सिख प्रभुसत्ता की स्थापना को अपना लक्ष्य बनाया इसने। और इस आंदोलन को कुचलने के लिए सरकार ने अठारह सौ तिरसठ से बहत्तर में जोरदार अभियान चलाया। कूका आंदोलन के नेता राम सिंह कूका को सरकार ने रंगून निर्वासित कर दिया और जहां उनकी अठारह सौ पचासी में मौत हो गई। बाबा राम सिंह ने ही नामधारी आंदोलन चलाया था और इसमें मद्य निषेध, गौमांस निषेध, वृक्ष पूजा, महिलाओं की समानता पर बल दिया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे वेलू, वेलू थम्पी विद्रोह। ये वेलू थम्पी विद्रोह अठारह सौ आठ नौ में तेवनकोल केरल में हुआ था। और दीवान वेलू थम्पी त्रावणकोर अंग्रेजों द्वारा दीवान की गद्दी छीन लेने और सहायक संधि द्वारा त्रावणकोर राज्य पर भारी वित्तीय बोझ डालने के कारण विद्रोह कर दिया था। तो इसका कारण भी आप लोगों को याद रखना हो। वेलुथम्पी की मृत्यु के बाद अंग्रेजी सेना ने उसे सार्वजनिक रूप से फांसी पर लटकाया था। तो आप समझिए कि एक व्यक्ति की मौत हो जाती है, उसके बाद उसे फांसी पर लटका दिया जाता है। और ये सब क्यों किया जाता है? ये सब इसलिए किया जाता है क्योंकि लोगों में एक तरह से डर का अभाव पैदा हो। समझ रहे हैं आप लोग? फिर आप देखेंगे कि रामोसी रामोसी विद्रोह, रामोसी पश्चिमी घाट यानी कि घाट महाराष्ट्र में रहने वाली एक आदिम जाति थी जो अंग्रेज अंग्रेजी शासन पद्धति से नाराज थी और सर्वप्रथम सरदार चित्तर सिंह और नरसिंह दत्तात्रेय पैतकर के नेतृत्व में रामोसियों ने विद्रोह किया और जिसे दबा दिया गया। और यह 1822 में शुरू हुआ था और इस आंदोलन, इस विद्रोह में कभी मराठा सेना सेना में सैनिक और सिपाही के रूप में कार्यरत मराठों ने मराठा साम्राज्य के पतन के बाद बड़े हुए भूमि कर के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। 1825-26 में पड़े भयानक अकाल और अन्नाभाव के कारण रामोसियों ने उमाजी के नेतृत्व में दूसरी बार विद्रोह किया और ब्रिटिश सरकार ने रामोसियों के विद्रोह को समाप्त करने के लिए उन्हें भूमि अनुदान दिया और साथ ही पहाड़ी पुलिस में नौकरी भी दी। आप देखिए कि अंग्रेजों को लगा कि इस आंदोलन में ये विद्रोह नहीं दबाया जा सकता, या आप देखिए इनसे हमारी जीत मुश्किल है या हमें ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ेगा, तो वो उससे समझौता भी कर लेते थे। आप समझ रहे हैं? तो इसीलिए आप देखिए कि इतने लंबे समय तक उन्होंने राज किया, कुछ लोगों को कुछ देकर अपने पास कर लेना। फिर आप देखें किट्टूर चिन्नम्मा विद्रोह, एक किट्टूर चिन्नम्मा विद्रोह 1824 से 29 के दौरान हुआ और किट्टूर कर्नाटक के स्थानीय शासक की मृत्यु के बाद अंग्रेजों ने उसके उत्तराधिकारी को मान्यता नहीं दिया और फलस्वरूप दिवंगत राजा की विधवा चिन्नम्मा ने रमप्पा की सहायता से विद्रोह कर दिया था। धारराव के बुंद का विद्रोह, धारराव के बुंद का विद्रोह 1840 से 41 में सतारा के राजा प्रताप सिंह को अंग्रेजों द्वारा अपदस्थ यानी कि पद से हटाने के विरुद्ध हुआ था और कराड़ के धार राव ने सबसे पहले विद्रोह का नेतृत्व किया था। ठीक है, फिर आप देखेंगे पाइक विद्रोह, कौन सा? पाइक विद्रोह। और पाइक यानी कि लगान मुक्त भूमि वाला सैनिक विद्रोह 1904 में उड़ीसा के खुर्दा नामक स्थान पर हुआ था। इस विद्रोह को खुर्दा के राजा ने पाइकों के सहयोग से संगठित किया था और पाइक नेता जगबंधु के नेतृत्व में पाइक विद्रोहियों ने अंग्रेजी सेना को पराजित कर पूरी पर अधिकार कर लिया था। तो पाइक विद्रोह भी याद रखिएगा। फरेजी आंदोलन ये 1820 से अठारह के बीच चला मध्य बंगाल में और बंगाल में चला। यह आंदोलन जमींदारों द्वारा किसानों के शोषण के विरुद्ध था।
किसके द्वारा? जो जमींदारों के द्वारा किसानों का शोषण किया जा रहा था ना, उसी के विरुद्ध ये आंदोलन था। फरीजी लोग बंगाल के फरीदपुर के निवासी हाजी शरीयतुल्लाह द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे। यह लोग ब्रिटिश सरकार को निकालकर बंगाल में मुस्लिम शासन स्थापित करना चाहते थे और हाजी सर, शरीयत शरीयतुल्लाह के लड़के दादू मीर ने करबंदी आंदोलन चलाया। दादू मीर ने नारा दिया कि समस्त भूमि का मालिक खुदा है। फरीजी आंदोलन को वहाबी आंदोलन के सहयोग से बल प्राप्त हुआ और फरीजी आंदोलन के नेता अंत में वहाबी दल में सम्मिलित हो गए थे। फिर आप देखेंगे आदिवासी विद्रोह। भारत के अनेक हिस्सों में रहने वाले आदिवासियों ने 19वीं सदी में संगठित होकर ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध कई लड़ाइयां लड़ी। आमतौर पर आदिवासी शेष समाज से अपने को अलग थलग रखते थे। उनकी आजीविका का साधन झूम खेती यानी कि जगह बदलकर की जाने वाली खेती और मत्स्य पालन था। आप सभी जानते हैं कि अभी भी आप देखिए कि जो आदिवासी हैं, जो जनजाति हैं, उनका अलग ही जीवन यापन रहता है। आप देखते हैं कि जंगलों पर वो निर्भर रहते हैं, या आप देखते होंगे कि उनका जीवन किस तरह से चलता था पहले, कि उन्होंने एक जगह खेती की और आप देखिए फिर उस जमीन को छोड़ दिया, फिर दूसरी जगह खेती की। तो इन सब में आप देखिए परिवर्तन किया, अंग्रेजों ने हस्तक्षेप किया और इसीलिए आप देखिए कि आदिवासियों में भी गुस्सा आया, उन्हें भी आप देखिए अपने जीवन यापन में कठिनाई हुई, उन्होंने भी आंदोलन किया, विद्रोह किया। ब्रिटिश उपनिवेशिक घेरे में आने के बाद ये अपनी ये अपनी ही जमीन पर कृषि मजदूर बन गए। उन्हें खाना, बागानों, फैक्ट्रियों में कार्य करने के लिए और कुलीगिरी करने के लिए विवश किया गया। और अंग्रेजों से पहले आप देखेंगे किसी भी राजा महाराजा ने इनके क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं किया। और अभी भी आप देखिए अगर आदिवासियों के क्षेत्र में आप लोग कभी जाते हैं तो बड़े ध्यान से जाया करिएगा, क्योंकि आप देखिए कि ये अपने क्षेत्र में कभी किसी को हस्तक्षेप करने का मौका नहीं देते, उसकी जान भी ले लेते हैं। और अभी अगर आप लोगों को संस्कृति देखनी है कि किसी ने अगर संस्कृति अपनी बचा के रखी हुई है तो वो आदिवासी हैं। कौन है? आदिवासी ही है। और आप देखेंगे आदिवासी दूर दराज के क्षेत्रों में रहते थे। इन्हें जनजातीय शब्द से पहले ठक्कर बाप बापा ने संबोधित किया था और जनजातियों का अपना कानून होता था। अंग्रेजों अंग्रेजों द्वारा राज्य विस्तार के पश्चात उनके व्यक्तिगत कानूनों, कृषि के तरीकों आदि में हस्तक्षेप करने के कारण उन्हें अंग्रेजों व बाहरी लोगों से लोगों जिसे दीकू कहते थे के विरुद्ध विद्रोह किए और ब्रिटिश औपनिवेशिक औपनिवेशिक काल के आदिवासी आंदोलन अन्य आंदोलन से इस दृष्टि में भिन्न थे क्योंकि वे ये अत्यधिक हिंसक और संगठित थे। और आप देखते हैं कि एक आदिवासी पर अगर कोई समस्या आती है तो पूरा आदिवासी समूह समूह खड़ा हो जाता है। और कोल विद्रोह, छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा, उरांव, हो, महा महावी आदि जनजातियां निवास करती हैं और इन्हें मैदानी लोग कोल कहते हैं। क्या कहते हैं? कोल कहते हैं।
और इन, इस विद्रोह का नेतृत्व बुद्धो भगत और गंगा नारायण ने किया था। इनके नेतृत्वकर्ताओं को आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर आप कहेंगे बताया नहीं था। इस विद्रोह का कारण ब्रिटिश सरकार द्वारा चावल की नशीली शराब पर उत्पादन शुल्क लगाना और भूमि संबंधी असंतोष था। और कोल विद्रोह रांची, सिंहभूम, हजारीबाग, पलामऊ और मानभूम के पश्चिमी क्षेत्रों में फैला था। इस विद्रोह का कारण था आदिवासी। इस विद्रोह का कारण क्या था? आदिवा, आदिवासी की भूमि को उनके मुखिया मुंडों से छीनकर मुसलमानों और सिख किसानों को दे देना। फिर आप देखेंगे खोंड विद्रोह। इसमें हिस्सा लेने वाले खोंड जनजाति के लोग तमिलनाडु से लेकर बंगाल और मध्य भारत तक फैले थे। इन्होंने अठारह सौ सैंतीस से लेकर अठारह सौ छप्पन के बीच ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध विद्रोह किया। और खोंड लोगों के विद्रोह का कारण था सरकार द्वारा नए करों को लगाना, उनके क्षेत्रों में जमींदारों और साहूकारों का प्रवेश। खोंड विद्रोह को चक विसोई ने नेतृत्व किया, प्रदान किया था, ठीक है। और बाद में राधा कृष्ण दंड सेन ने भी विद्रोह में भाग लिया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे संथाल विद्रोह। क्या? संथाल विद्रोह, इसमें क्या हुआ? आप देखेंगे कि अठारह सौ पचपन छप्पन में संथाल आदिवासियों का विद्रोह आदिवासी विद्रोह में सर्वाधिक जबरदस्त था। और यह विद्रोह यह विद्रोह मुख्यतः भागलपुर से राजमहल दामन एक कोह के बीच केंद्रित था। और संथाल लोगों ने भूमि कर यानी कि भूमि पर टैक्स, अधिकारियों के हाथों दुर्व्यवहार, पुलिस के दमन, जमींदारों साहूकारों की वसूलियों के विरुद्ध अपना रोष यानी कि गुस्सा प्रकट करते हुए विद्रोह किया था। संताल विद्रोह को सिद्धू और कान्हू नामक दो संथालों ने अपना नेतृत्व प्रदान किया था। सिद्धू कान्हू सिद्धू कान्हू ने घोषणा की कि ठाकुर जी भगवान में उन्हें आदेश दिया है कि वे आज़ादी के लिए अब हथियार उठा लें और सरकार को संथालों के विद्रोह को कुचलने के लिए उपद्रवग्रस्त क्षेत्रों में मार्शल लॉ लगाना पड़ा था। और सिद्धू अगस्त अठारह सौ पचपन और कान्हू फरवरी अठारह सौ छियासी में पकड़े गए और मार दिया गया था इन्हें, ठीक है। मुंडा विद्रोह, ये छोटा नागपुर में मुंडा विद्रोह आप देखेंगे अठारह सौ तिरानवे से उन, सन उन्नीस सौ के बीच हुआ बिरसा मुंडा के नेतृत्व में। और आप सभी जानते हैं कि बिरसा को भगवान मानते थे ये लोग। इनका यह विद्रोह सरदारी सरदारी लड़ाई के नाम से प्रसिद्ध था। मुंडों की पारंपरिक भूमि व्यवस्था खूंट कट्टी या मुंडारी का जमींदारी या व्यक्तिगत भूस्वामित्व वाली भूमि व्यवस्था में परिवर्तन के विरुद्ध मुंडा विद्रोह की शुरुआत हुई। लेकिन कालांतर में बिरसा ने इसे धार्मिक राजनीतिक आंदोलन का रूप प्रदान कर दिया और बिरसा मुंडा को उलगुलान और इसके इनके विद्रोह को उलगुलन के नाम से जाना गया। और अठारह सौ पंचानवे में बिरसा ने अपने को भगवान का दूत घोषित कर दिया। उसने कहा है कि दिकुओं गैर आदिवासियों से हमारी लड़ाई होगी और उनके खून से जमीन इस तरह लाल होगी जैसे लाल झंडा। बिरसा मुंडा ने अपने समर्थकों को सिंह बोंगा की पूजा करने की सलाह दी और गांव-गांव घूमकर इसने लोगों को हथियार प्रदान कर दिए। और सन अठारह सौ के प्रारंभ में बिरसा को गिरफ्तार कर लिया गया था, जहां जेल में ही उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है।
ये आप देखिए 1900 के पास, 1900 में इन्हें गिरफ्तार किया गया था, क्योंकि 1800 कहाँ, कभी-कभी इस तरह की डेटें भी गलत रहती हैं, तो इसे जरूर आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। भील विद्रोह, भीलों ने महाराष्ट्र और राजस्थान में विद्रोह किया था और महाराष्ट्र के खानदेश में भील काफी संख्या में निवास करते थे और 1818 में खानदेश पर अंग्रेजी स्थापित स्थापत्य से भीलों का अंग्रेजों से संघर्ष प्रारंभ हुआ और कृषि संबंधी कर और नई सरकार का भय इस विद्रोह का मूल कारण था। और महाराष्ट्र के भील विद्रोह को दशरथ हिरिया और सेवरम भागोजी काजल सिंह ने अपना नेतृत्व एक तरह से प्रदान किया था। और ब्रिटिश काल में देश के अन्य भागों की तरह राजस्थान में भी अंग्रेजी सरकार और साहूकारों ने भीलों का शोषण किया था। मेवाड़ के भील अपने आक्रमणों आक्रमणों से मेवाड़ क्षेत्र के ग्रामों और यात्रियों को बचाए रखने के प्रतिफल के रूप में भोलाई और रखवाली की वसूली करते थे। कर्नल रीड की सलाह से मेवाड़ के शासक ने भोलाई का अधिकार समाप्त कर दिया और लकड़ी काटने और महुआ को के फूल एकत्रित करने पर भी रोक लगा दी। यहाँ तिसाला नामक नया भूमि कर लागू कर दिया गया, जिससे साहू साहूकारों का आगमन हुआ और शोषण की ना रोकने वाली प्रक्रिया यहाँ भी प्रारंभ हो जाती है। भील विद्रोह राजस्थान के बांसवाड़ा और सूंठ और डूंगरपुर क्षेत्रों के भीलों द्वारा गुरु गोविंद सिंह के गोविंद गुरु के सुधारों से प्रेरित होकर विद्रोह किया था और श्री गोविंद ने आदिवासियों के सेवार्थ संप सभा की स्थापना की, जिसके माध्यम से भीलों को संगठित किया गया और 1913 तक यह आंदोलन इतना शक्तिशाली हो गया कि विद्रोहियों ने भील राज की स्थापना हेतु प्रयास शुरू कर दिए और ब्रिटिश सेना ने काफी प्रयास के बाद विद्रोह को कुचल दिया और मोतीलाल तेजावत को भील आदिवासियों में सर्वाधिक स्मरण किया जाता है, याद किया जाता है। इन्होंने 1921 में जागीरदारों द्वारा ली जाने वाली वेट बैट बेगार के विरुद्ध भीलों को संगठित भी किया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे रंपा विद्रोह। रंपा विद्रोह आंध्र प्रदेश के गोदावरी जिले के उत्तर में स्थित रंपा क्षेत्र में हुआ था। आदिवासियों का यह विद्रोह साहूकारों के शोषण और वन कानूनों के विरुद्ध हुआ था। 1922 से 24 के बीच रंपा विद्रोह के, ने, के नेता अल्लूरी सीताराम राजू थे और सीताराम राजू को गांधी के असहयोग आंदोलन से प्रेरणा प्राप्त हुई थी, लेकिन ये आदिवासी कल्याण हेतु हिंसा को आवश्यक समझते थे। 1924 में सीताराम राजू की हत्या कर विद्रोह को कुचल दिया गया था, क्योंकि महात्मा गांधी अहिंसा की बात करते थे। फिर आप देखेंगे नागा विद्रोह। नागा आंदोलन की शुरुआत रोंग मेई जदो नांग ने की थी। इस आंदोलन का उद्देश्य सामाजिक एकता लाना, बेढंग बेढंगे रीति रिवाजों को खत्म करना, प्राचीन धर्म को पुनर्जीवित करना। और 29 अगस्त 1931 को सरकार द्वारा जादो नंग नांग को फांसी दे दी देने के बाद इस आंदोलन को 17 वर्षीय नागा महिला गैड गैडन लियो ने अपना नेतृत्व प्रदान किया था। इस नाम को जरूर याद रखिएगा। गैडिन लियो ने अपने आदिवासी आंदोलन को गांधी जी की सविनय अवज्ञा आंदोलन से जोड़ा और अपने समर्थकों को कष्टकारी करों कानूनों की अवज्ञा करने का आदेश दिया। जवाहरलाल नेहरू, आजाद हिंद फौज, सुभाष चंद्र बोस ने गैडिन लियो को रानी की उपाधि से सम्मानित किया था और गैडिन लियो ने हैरका पंथ की स्थापना की थी। ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आप लोग देखिएगा, विद्रोह हो गया, स्थान हो गया, इनके नेतृत्वकर्ता, क्योंकि वनडे एग्जाम में हो या स्टेट PCS प्रीलिम्स में हो या UPSC प्रीलिम्स में हो, ये कई बार पूछ लेता है। खामती विद्रोह ये असम में हुआ था और आप देखेंगे इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? खवा गोहाई और रोनो गोहाई, ठीक है। खोंडा डोरा विद्रोह ये विशाखापट्टनम में कोरमा कोर कोरराम लेया इसके नेतृत्वकर्ता थे। कुकी आंदोलन ये आप देखेंगे मणिपुर त्रिपुरा त्रिपुरा के बीच उसाई पहाड़ी क्षेत्र में हुआ था। चुआर विद्रोह ये बंगाल में हुआ था, जगबंधु इसके नेतृत्वकर्ता थे। पॉलीगारों का विद्रोह ये तमिलनाडु में हुआ था, बीर बी कट्टवामन इसके नेतृत्वकर्ता थे। बगेरा विद्रोह ये आप देखेंगे ओखाम मंडल ओखा मंडल गुजरात में हुआ था। कच्छ का विद्रोह गुजरात में हुआ था, राजा भारमल और छरेजा के नेतृत्व में। नेगदा आंदोलन आंध्र प्रदेश का पूर्वी गोदावरी क्षेत्र टोम्बासोरा। अठारह सौ छियासी में कोया विद्रोहियों ने राजा अनंत सियार के नेतृत्व में राम संडू राम की सेना का गठन कर जयपुर के तत्कालीन शासक से अंग्रेजी राज्य को पलटने के लिए सहायता मांगी थी। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। ताना भगत आंदोलन, ये आप देखेंगे ताना भगत आंदोलन की शुरुआत द्वितीय विश्व युद्ध के बाद छोटा नागपुर बिहार में हुई थी। इस आंदोलन को भगत आंदोलन इसलिए कहा गया है क्योंकि इसका नेतृत्व आदिवासियों के बीच उन लोगों ने किया था जो फकीर या धर्माचार थे। यह आंदोलन एक प्रकार से संस्कृतिकरण आंदोलन था और इस इन आंदोलन आदिवासी आंदोलनकारियों के बीच गांधीवादी कार्यकर्ताओं ने अपने रचनात्मक कार्यों के साथ घुसपैठ की और 1920 के दशक में ताना भक्तों ने सत्याग्रह और प्रदर्शनों में हिस्सा लेकर भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में सक्रिय भागीदारी दी और इन इस आंदोलन को जय जतरा भगत, बलराम भगत, देवमीनिया भगत महिला ने अपना नेतृत्व किया था। देवमीनिया भगत ये महिला थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। उस समय भी आप देखिए महिलाएं भाग ले रही हैं। एक बात आप लोग देखिए कि आ, आप देखिए इतने सारे आंदोलन हो रहे हैं और आगे चल के इनकी समझ में एक बात आ जाती है कि अंग्रेज सबका शोषण कर रहे हैं, कोई भी जाति के हों, धर्म के हों या समुदाय के हों, और अगर अकेले अकेले लड़े, इन्होंने आंदोलन किया, विद्रोह किया, तो इन्हें आसानी से दबा दिया जाएगा। और इसीलिए आप देखिए कि आगे एकता बनती है और एक होकर आप देखिए कि आंदोलन करते हैं, तब जाकर हमें आज़ादी मिलती है। समझ रहे हैं? एक कहानी बचपन में आप लोगों ने बहुत पढ़ी होगी कि एक बाप के चार बेटे थे और आप देखेंगे कि उनमें डेली लड़ाई होती रहती थी और आपने सुना होगा कि फिर वो बाप चारों बेटों को बुलाता है और चार लकड़ियाँ देता है उन्हें और कहता है कि इन्हें इन्हें तोड़िए, वो आसानी से तोड़ देते हैं। फिर आप देखते हैं कि उन्हें चारों की गट्ठी बना के देता है और एक एक को तोड़ने की मौका देता है, लेकिन नहीं तोड़ पाता है। तो वैसे ही आप समझ सकते हैं कि क्या कहने का मतलब है कि एकता में ताकत होती है, इसमें कोई दोहराए नहीं है, ये तो आप भी जानते हैं और हर कोई जानता है, मुझे तो यही लगता है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। आदिवासी आंदोलनों का स्वरूप देख लीजिए। क्या स्वरूप? भारत में अंग्रेजी सत्ता की स्थापना के साथ ही उसका प्रतिरोध भी आरंभ हो गया, विरोध भी आरंभ हो गया और कंपनी सरकार की राजनीतिक और आर्थिक नीतियों के परिणाम से संतप्त समाज के विभिन्न वर्गों, विस्थापित शासकों, जमींदारों, धार्मिक नेताओं, फकीरों, सन्यासियों, सैनिकों और किसानों, जनजातियों ने अनेक बार प्रतिरोध और विद्रोह किया। भारत के विभिन्न भिन्न भागों में ऐसे विरोध अनेक अनेकों बार हुए और इन विद्रोहों का स्वरूप एवं प्रभाव अलग-अलग था। और आप देखें क्षेत्र विशेष में इन्हें जन समर्थन प्राप्त था। क्या जन समर्थन भी प्राप्त था। ब्रिटिश भारत में होने वाले आदिवासी आंदोलन कई चरणों में हुए और प्रत्येक चरण में इन, इन, इसका स्वरूप भिन्न भिन्न था। ब्रिटिश भारत कहने का मतलब है कि अंग्रेजों के अधीन जो भारत रहा है, ठीक है। अपने प्रथम चरण में यह एक पुनर्स्थापना आंदोलन था और इन आंदोलनों को उन लोगों ने नेतृत्व प्रदान किया था जिनकी विशेष स्थिति को ब्रिटिश उपनिवेशीकरण के द्वारा क्षति हुई थी, पहुँची थी, नुकसान हुआ था। और इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता अपनी पुरानी सामाजिक स्थिति को पुनः बहाल करना चाहते थे और इन्होंने अपने क्षेत्र में अंग्रेजों तथा अन्य बाहरी लोगों के प्रवेश का विरोध किया था। अभी भी आप देखिए कई जनजाति ऐसी जगह रहते हैं जहां आपने देखा होगा कि कोई अगर व्यक्ति वहां प्रवेश करता है तो उसकी जान लेने पर उतारू हो जाते हैं और जान ले भी ली है कई आप देखिए जगह। तो उस समय आप समझ सकते हैं क्या रही होगी स्थिति। साथ ही यह साथ ही साथ यह किसी भी परिवर्तन के विरोधी थे और इन विद्रोहों में प्रमुख थे पहा, पहाड़िया विद्रोह, खोंड विद्रोह, कोल, संथाल विद्रोह। इस चरण के विद्रोहों में संथाल विद्रोह सबसे सशक्त विद्रोह था, यानी कि मजबूत विद्रोह था, शक्तिशाली। अपने दूसरे चरण अर्थात 1860 से 1920 के दौरान इसका स्वरूप थोड़े से राष्ट्रवाद के साथ साथ किसान आंदोलन था और इस चरण के आंदोलन भू राजस्व बंदोबस्त व्यवस्था में व्याप्त दोषों, बंधुआ मजदूरी, जंगल कानून के विरुद्ध हुआ था। और विद्रोह प्रमुख विद्रोह खारवाड़ विद्रोह, भील विद्रोह, नेगदा विद्रोह, कोया विद्रोह, मुंडा विद्रोह। इस चरण का सबसे शक्तिशाली विद्रोह मुंडा विद्रोह था। और आप देखेंगे आदिवासी आंदोलन का तीसरा चरण धार्मिक स्वरूप लिए हुए था और इस चरण में किसानों और एवं आदिवासी आंदोलन का नेतृत्व पढ़े लिखे व्यक्तियों ने किया। और इस समय हुए आदिवासी आंदोलन के नेतृत्वकर्ता गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता से लेकर अल्लूरी अल्लूरी सीताराम राजू जैसे गैर आदिवासी नेता थे। और इस समय के आंदोलन को जातीय अथवा सांस्कृतिक आंदोलन, सुधार अथवा संस्कृतिकरण आंदोलन, कृषक और वन आधारित आंदोलन तथा राजनीतिक आंदोलन में बांटा जा सकता है। इस चरण में होने वाला ताना भगत आंदोलन संस्कृतिकरण आंदोलन था और 1920 के दशक में ताना भगतों ने कांग्रेस के नेतृत्व में शराब की दुकानों पर धरना देकर सत्याग्रह प्रदर्शनों में हिस्सा लेकर भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में सक्रिय भागीदारी की। मोपला विद्रोह अपने आदर्शों और उद्देश्यों को धार्मिक आधार प्रदान कर शुरू किया गया विद्रोह था। चलिए तो जनजातीय आंदोलनों के महत्व के बारे में जान लेते हैं कि आखिर ये आंदोलन जो हुए हैं, आदिवासी आंदोलन हुए हैं, इनका महत्व क्या है। प्रारंभिक जनजातीय आंदोलन यद्यपि सीमित क्षेत्र में लड़े गए और इन्होंने ब्रिटिश शासन के समक्ष कड़ा प्रतिरोध प्रतिरोध प्रस्तुत किया और आप देखिए मजबूती से के साथ विद्रोह किया, आंदोलन किया और उनके सामने, अंग्रेजों के सामने खड़े रहे। प्रारंभिक विद्रोहों ने जनजातियों के मानस के मानस में अपने अधिकारों के प्रति जागरूकता पैदा की और जनजातियों में संगठन की भावना और अपने क्षेत्र में हो रहे अमानवीय अत्याचारों के विरुद्ध विरुद्ध विरोध की भावना पहल, पहले से अधिक प्रबल हो गई। और आप देखेंगे जनजातीय विद्रोहों के परिणाम स्वरूप सरकार को उनके अधिकारों अधिकारों की रक्षा के लिए कानून बनाने पड़े। कोल विद्रोह के परिणाम स्वरूप 1833 के अधिनियम के तेरहवें नियम के तहत उस क्षेत्र से बंगाल सरकार के प्रचलित कानून हटा लिए गए। और इसी प्रकार अठारह के विद्रोह के बाद हो बहुल क्षेत्र को आरक्षित जनजातीय क्षेत्र का दर्जा दे दिया गया। और प्रशासन के लिए परंपरागत मान, मानकी मुंडा पद्धति को वित्तीय व न्यायिक न्यायिक अधिकार दिए गए। और इस प्रकार न्यायिक अधिकारों के प्रति जागरूकता जनजातीय आंदोलन की महत्ता को स्पष्ट करते। अगर आप देखते हैं कि इस तरह के आंदोलन ना होते तो इतनी सारी जो व्यवस्थाएँ की गई हैं वो भी ना बनती। कालक्रम में, क्रमेण में जनजातियों में शिक्षा के प्रचार प्रसार के कारण और जनजातीय विद्रोहों को शिक्षित नेतृत्व मिलने के कारण यह राष्ट्रीय आंदोलन का हिस्सा बन गया। और गांधीवादी आंदोलन से खुद को जनजातीय आंदोलन जोड़ने के कारण एक तरफ जहाँ स्वतंत्रता आंदोलन का जनाधार बढ़ा, वहीं दूसरी ओर अंग्रेजी प्रशासन को कई मोर्चों पर समस्याओं से जूझना पड़ा। एक बात और आप जानते हैं, मान लीजिए आप लोग कोई काम कर रहे हैं, जो कोई कार्य में लगे हुए हैं, उसमें अगर आप लोग फेल भी हो जाते हैं, पूरी तरह से सफल भी नहीं हो पाते, तब भी आप जानते हैं कि बहुत कुछ आप लोग उससे सीख लेते हैं और फिर आप दोबारा आगे करने के लिए जो भी आगे बढ़ रहे हैं उसमें आपको काफ़ी मदद भी करता है वो।
बिरसा के नेतृत्व में शुरू होने वाले वाला विद्रोह सांस्कृतिक अस्मिता की रक्षा के लिए पूर्ण स्वायत्तता और राजनीतिक स्वतंत्रता का आंदोलन बन गया। और 1913-14 में शुरू होने वाला ताना भगत आंदोलन धार्मिक सुधार आंदोलन के रूप में पनपा, लेकिन जल्द ही उसने राजनीतिक स्वरूप धारण कर लिया। और धार्मिक पुनरुत्थान और जातीय परिष्कार के दौर से गुजरते हुए आंदोलन जब शोषण से मुक्ति के संकल्प के रूप में व्यक्त हो रहा था, तो ठीक उसी वक्त देश में राष्ट्रीय आंदोलन के नेतृत्व की बागडोर गांधी जी के हाथ में गांधी जी के हाथ में आ चुकी थी। और ताना भगत आंदोलन के नेता और कार्यकर्ता गांधी के व्यक्तित्व व कृतित्व कृतित्व से अत्यधिक प्रभावित थे और ताना भगत आंदोलन राष्ट्रीय आंदोलन का अंग बन गया। और आप देखेंगे कि 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में ताना भक्तों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और ताना भक्तों ने इस प्रकार से राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन को मजबूती प्रदान की। और आप देखिए इन छोटे-छोटे आंदोलनों से एक सीख और मिली कि एकता जब तक नहीं रहेगी, आगे की रणनीति जब तक नहीं क्लियर रहेगी, तब तक हम लोग अंग्रेजों से आज़ादी नहीं पा सकते, मुक्ति नहीं पा सकते हैं। तो बहुत कुछ सीखा हम लोगों ने। फिर आप देखेंगे कि राष्ट्रवाद और आदिवासी आंदोलन के मध्य घनिष्ठ संबंध बने रहे और 1930 से 32 के सविनय अयोग्य आंदोलन के दौरान यह संबंध और अधिक सुदृढ़ हुए। और इस दौरान महाराष्ट्र मध्य प्रांत के साथ साथ कर्नाटक में गरीब किसानों एवं आदिवासियों द्वारा सविनय अयोग्य आंदोलन की भांति बहुत व्यापक और सशक्त वन आंदोलनों का संचालन किया। और इन आंदोलनों के दौरान शासकीय कानून का उल्लंघन किया गया और हिंसक तरीकों का प्रयोग किया गया। कई इलाकों में कांग्रेस के नेतृत्व में वन सत्याग्रह चलाए गए और आदिवासी समाज को जंगल पर पुनः वैसा अधिकार प्राप्त हो जैसा अंग्रेजों के आगमन के पूर्व था। यही उन यही उन सत्याग्रहों का मुख्य उद्देश्य था। क्या था? मुख्य उद्देश्य था। फिर आप देखेंगे ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ 1771 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो विद्रोह हुए वह सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दों की वजह से आज़ादी के सार्वदेशिक आंदोलन का अनिवार्य हिस्सा बने और जनजातीय विद्रोहों ने क्रमिक रूप से स्थानीय स्तर से ऊपर उठकर राष्ट्रीय आंदोलन को मजबूत आलम प्रदान किया और ब्रिटिश हुकूमत की सामरिक शक्ति के समक्ष आदिवासियों की सामरिक शक्ति नगण्य होते हुए भी उन्होंने वीरोचित गुणों का प्रदर्शन किया। अगर हम लोग इनकी विशेषताएं देखें, आदिवासी आंदोलन की विशेषताएं, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसमें कोई दोहराई नहीं होनी चाहिए। तो आदिवासी आदिवासी संघर्षों में पूरा कबीला तथा आसपास के सभी गांव शामिल होते थे और कभी-कभी तो पूरा क्षेत्र ही संघर्ष में शामिल हो जाता था। लेकिन आप देखिए कि इस समय जो भी आंदोलन हो रहे थे उसमें एक समस्या देखी जा रही थी। समस्या ये थी कि आप देखिए कि आगे की रणनीति नहीं तय की जाती थी कि मान लीजिए कि जो अभी नेतृत्व करता है अगर उनकी किसी भी कारण से गिरफ्तारी हो जाती है या मौत हो जाती है तो आगे इसका नेतृत्व कौन संभालेगा। इस तरह की कोई, कोई व्यवस्था ना होने के कारण बहुत जल्दी वो आंदोलन दब भी जाता था। क्या हो जाता था? गिर भी जाता था। ठीक है, फिर आप देखेंगे आदिवासियों के विद्रोह में उनके जातीय हित की बुनियादी बुनियादी कारण रहे। उन्होंने वर्ग के आधार पर नहीं बल्कि जातीय आधार पर और आदिवासी पहचान के आधार पर अपने आप को संगठित किया। ये आदिवासी आंदोलन की विशेषताएं हैं। आदिवासियों ने अन्य आदिवासी जातियों के रूप से भिन्न, जातीय रूप से भिन्न अथवा गरीब दिकुओं बाहर से आकर बसे लोग को, को कभी भी अपने हमलों का लक्ष्य नहीं बनाया। आदिवासी विद्रोह विद्रोह के कुछ नेताओं ने अपने आप को ईश्वरीय शक्ति से युक्त अर्थात विद्रोहों को ईश्वरीय रूप देने का प्रयास भी किया। और ईश्वरीय रूप देने का मतलब होता है कि लोग और आपसे ज्यादा जुड़ते हैं। अब बात करते हैं कृषक आंदोलन के बारे में, यानी कि किसानों के भी तो आंदोलन हुए। आप देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम को अंग्रेजों ने कुछ देसी रियासतों की सहायता से दबा दिया तो दिया, लेकिन इसके पश्चात भी भारत में कई जगह पर कई जगहों पर संग्राम की ज्वाला लोगों के दिलों में दहकती रही। जो अठारह सौ सत्तावन का जो आंदोलन हुआ था, जो क्रांति हुई थी, आप समझिए कि उन्हें कई रियासतें अंग्रेजों के साथ भी शामिल थीं, जिसमें आप देखिए सिंधिया घराने को आप लोग देख लीजिएगा, रानी लक्ष्मीबाई के विरुद्ध अंग्रेजों की अंग्रेजों की मदद की थी उन्होंने। और इसीलिए आप लोग इतिहास की कोई स्पेशल बुक्स उठा के देखिए, उसमें साफ लिखा हुआ है कि सिंधिया गद्दार था। और आप सोचिए कि उस समय भली सिंधिया ने अपनी रियासतें बचा ली हो, लेकिन इतिहास जब लिखा जाता है तो वो आप देखिए निष्पक्ष तरीके से लिखा जाता है। और इसी बीच अनेक स्थानों पर एक के बाद एक कई किसान आंदोलन हुए और इनमें से अधिकांश आंदोलन अंग्रेजों के खिलाफ किए गए थे। कितने ही समाचार पत्रों में ने किसानों के शोषण, उनके साथ होने वाली सरकारी अधिकारियों के पक्षपातपूर्ण व्यवहार, किसानों के संघर्ष को अपने पत्तों के में प्रमुखता से प्रकाशित किया। नील विद्रोह, पाबना विद्रोह, तेभागा विद्रोह, चंपारण सत्याग्रह, बारदौली सत्याग्रह, मोपला विद्रोह प्रमुख किसान आंदोलन के रूप में जाने जाते हैं। जहां 1918 ईस्वी का खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था, वहीं मेहता बंधुओं कल्याण जी और कुंवर जी ने अठारह उन्नीस सौ बाईस में बारदौली सत्याग्रह को प्रारंभ किया था। बाद में इस सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के हाथों में था।
प्रमुख अगर आप लोग किसान आंदोलन भी देख लीजिए, इनसे भी आपको बता दूं कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एक क्लियर आप लोग समझ लीजिएगा। तो तेभागा आंदोलन, किसान आंदोलनों में 1846 ईस्वी का बंगाल का तेभागा आंदोलन सर्वाधिक सशक्त आंदोलन था और जिसमें किसानों ने फ्लाइड कमीशन, क्या फ्लाइड कमीशन, फ्लाइड कमीशन की सिफारिश के रूप में अनुरूप लगान की दर घटाकर एक तिहाई करने के लिए संघर्ष शुरू किया था। और यह आंदोलन जोतकारों, जोतदारों के विरुद्ध बटाईदारों का आंदोलन था और इस आंदोलन में महत्वपूर्ण नेता कंपाराम सिंह और भवन सिंह थे। और बंगाल का तेभागा आंदोलन फसल का दो तिहाई हिस्सा उत्पीड़ित बटाईदार किसानों को दिलाने का आंदोलन था। यह बंगाल के 28 में से 15 जिलों में फैला था और विशेषकर उत्तरी और तटवर्ती सुंदरबन क्षेत्रों में किसान सभा के आह्वान पर लड़े पर लड़े गए इस आंदोलन में लगभग 50 ला, लाख किसानों ने भाग लिया था और इससे खेतीहर मजदूरों का भी व्यापक समर्थन प्राप्त हुआ था। आप देखिए किसान वैसे थोड़ी आंदोलन करेंगे, उनके पास इसी आंदोलनों के लिए टाइम थोड़ी होता है। आप देखिए उनके खिलाफ अगर जब नीतियां लाओगे, कानून बनाओगे, उनका तरह तरह का टैक्स लगाओगे, तब उनमें आप देखिए गुस्सा होगा और वो मजबूरन आंदोलन करने पर मजबूर होंगे। तेलंगाना आंदोलन, आप देखेंगे आंध्र प्रदेश में यह आंदोलन जमींदारों और साहूकारों के शोषण की नीति के खिलाफ तथा भ्रष्ट अधिकारियों के अत्याचार के विरुद्ध 1846 में किया गया था। अठारह के बाद हुए किसान आंदोलन का चरित्र पूर्व के आंदोलन से अलग था। अब किसान बगैर किसी मध्यस्थ के स्वयं ही अपनी लड़ाई लड़ने लगे और इनकी अधिकांश मांगें आर्थिक होती थी, यानी कि खेती किसानी से जुड़ी होती थी। किसान आंदोलन ने राजनीतिक शक्ति के अभाव में ब्रिटिश उपनिवेश का विरोध नहीं किया। किसानों की लड़ाई के पीछे उद्देश्य व्यवस्था परिवर्तन नहीं था, बल्कि यथास्थिति बनाए रखना चाहते थे और इन आंदोलनों की असफलता के पीछे किसी ठोस विचारधारा, सामाजिक और आर्थिक कार्यक्रमों का अभाव था। फिर आप देखेंगे कि बिजौलिया किसान आंदोलन, यह किसान आंदोलन भारत भर में प्रसिद्ध था रहा, जो मशहूर क्रांतिकारी विजय सिंह पथिक के नेतृत्व में चला था। और बिजोलिया किसान आंदोलन सन अठारह से प्रारंभ होकर करीब अर्ध शताब्दी तक चला चलता रहा। जिस प्रकार इस आंदोलन में किसानों ने त्याग और बलिदान की भावना प्रस्तुत की और इसके उदाहरण अपवाद स्वरूप ही प्राप्त हैं। किसानों ने जिस प्रकार निरंकुश नौकरशाही और स्वेच्छाचारी सामंतों का संगठित होकर मुकाबला किया, वह इतिहास बन गया है। फिर आप देखेंगे मोपला विद्रोह, ये 1836 और 1921 की बात हो रही है। मोपला लोग केरल के मालाबार क्षेत्र में रहने वाले इस्लाम इस्माल इस्लाम धर्म में धर्मांतरित अरब और मलयाली मुसलमान थे।
मोपला किसान मालाबार की हिंदू नंबूदरी और नायर उच्च को उच्च जाति के भूस्वामी के बटाईदार या आसामी काश्तकार थे। मोपला या मोपला विद्रोह इसलिए सांप्रदायिक हो गया था क्योंकि अधिकांश जमींदार या भूस्वामी हिंदू थे और काश्तकार अधिकांश यहाँ के मुसलमान थे। और 19वीं सदी में 1836 से अठारह के बीच मोपलाओं के 22 विद्रोह हुए, जो मुख्यतः दक्षिणी मालाबार की इरनाडु और वल वलनाडु तालुकों में हुआ था। और 1921 में आप देखें कि द्वितीय मोपला विद्रोह हुआ और जिसके कारणों से कृषि जन असंतोष था, जिसका कारण 1921 में असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी, मौलाना आजाद और शौकत अली ने मोपला आंदोलन का समर्थन किया था और खिलाफत नेता अली मुसलियार ने इस विद्रोह का नेतृत्व किया था। और 15 फरवरी 1921 को सरकार ने निषेधाज्ञा लागू कर खिलाफत और कांग्रेस के नेता याकूब हसन, यू गोपाल मेनन भी और पी मुइद्दीन कोया के माधवन नायर को गिरफ्तार कर लिया था। और इसके बाद यह आंदोलन स्थानीय मोपला नेताओं के हाथ में चला गया था। 1920 में इस आंदोलन ने हिंदू मुसलमानों के मध्य सांप्रदायिक आंदोलन का रूप ले लिया था। फिर आप देखेंगे मोपला विद्रोह की उग्रता को देखते हुए सरकार ने सैनिक शासन की घोषणा कर दी थी। परिणाम स्वरूप मोपला विद्रोह को चल दिया गया था। फिर आप देखेंगे नील विद्रोह हुआ, ये अठारह सौ उनसठ साठ की बात है। इसमें क्या हुआ, इसमें आप देखेंगे कि बंगाल का नील विद्रोह शोषण के विरुद्ध किसानों की सीधी लड़ाई थी और बंगाल के वे काश्तकार जो अपने खेतों में चावल की खेती करना चाहते थे, उन्हें यूरोपीय नील बागान मालिक मालिक नील की खेती करने के लिए मजबूर किया करते थे। आप देखिए कि हमें अपनी खेती पर, अपनी जो भी खेत है उसमें हमें कोई और फसल उगानी है, लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति आए और कहे कि यहाँ आप लोगों को ये फसल उगानी पड़ेगी, मजबूर करे, तो आप देखिए किसानों में गुस्सा होना स्वाभाविक सी बात है। नील की खेती करने से इनकार करने वाले किसानों को नील बागान मालिकों के दमन चक्र का सामना करना पड़ता पड़ता था। और आप देखेंगे सितंबर अठारह सौ उनसठ में उत्पीड़ित किसानों ने अपने खेतों में नील ना उगाने का निर्णय लेकर बागान मालिकों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और विद्रोह कर दिया। और नील विद्रोह की पहली घटना बंगाल के नदिया जिला जिला स्थित गोविंदपुर गांव में सितंबर अठारह सौ उनसठ में शुरू हुई। स्थानीय नेता दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास के नेतृत्व में किसानों ने नील की खेती बंद कर दी थी। और आप देखिए कि यूरोपीय देशों में, बाहरी देशों में नील की बहुत मांग हुआ करती थी। और आप देखिए कपड़ों की जो रंग की बात होती है उसी में इसका उपयोग होता था। किसानों की एकजुटता के कारण बंगाल में 1860 तक सभी नील कारखाने बंद हो गए थे। और नील बागान मालिकों के अत्याचार का खुला चित्रण दीनबंधु मित्र ने अपने नाटक दी नील दर्पण में किया है। तो ये भी याद रखिए दीनबंधु मित्र का है ये नील दर्पण नाटक। 1860 में नील समस्या की जांच करने के लिए सीटॉन कार्य की अध्यक्षता में चार सदस्यीय एक नील आयोग का गठन किया गया।
और आप देखेंगे 1860 में नील आयोग के सुझाव पर जारी की गई सरकारी अधिसूचना जिसमें उल्लेख था कि रैयतों को नील की खेती करने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा और यह सुनिश्चित क्या यह सुनिश्चित सुनिश्चित किया जाए कि सभी प्रकार के विवादों का निपटाना कान निपटारा कानूनी तरीके से किया जाए। इसका आंदोलन पर गहरा प्रभाव पड़ा और जिससे आंदोलनकारियों को सफलता मिली। किसानों में अनुशासन, एकता, संगठन और सहयोग की भावना बढ़ी। नील विद्रोह भारतीय किसानों का पहला सफल विद्रोह था। क्या था? फिर था सफल विद्रोह था ये। पावना विद्रोह, ये आप देखेंगे 1873 से 76 के बीच की बात है। और पावना क्षेत्र जो पटसन की कृषि के लिए प्रसिद्ध है कि 50 परसेंट से प्रतिशत से अधिक किसानों को 1850 के अधिनियम 10 के द्वारा जमीन पर कब्जे का अधिकार था और कुछ सीमा तक लगान में वृद्धि से इन्हें लगान यानी कि टैक्स में बढ़ोतरी से संरक्षण भी, सुरक्षा भी मिली हुई थी। और पावना के किसानों को अधिनियम 10 द्वारा मिली सुविधाओं के बावजूद भी जमींदारों के शोषण का शिकार होना पड़ता था। आप देखिए कि कोई नियम कानून लाया जा रहा है, उसके तहत आपको संरक्षण मिला हुआ है, सुरक्षा मिली हुई है कि आपके साथ इस तरह की कोई घटना नहीं होगी। अगर फिर भी आप देखिए उससे घटना होती है तो उस अधिनियम का क्या, कानून का क्या मतलब रहेगा? आप में गुस्सा आना बहुत स्वाभाविक सी बात रहेगी। तो इनके साथ भी यही हुआ। और जमींदारों के अत्याचार के विरुद्ध 1873 में पावना जिले जिले की यूसुफ शाही परगने में एक किसान संघ की स्थापना हुई और इस संघ ने किसानों को संगठित करने, लगान न देने, जमींदारों के विरुद्ध मुकदमे के खर्च के लिए चंदा एकत्रित करने जैसे काम भी किए। और साहूकारों और महाजनों के चंगुल से बचने के लिए 1874 में सिरूर तालुका के कहरडाह गांव में विद्रोह प्रारंभ हुआ और पावना आंदोलन के प्रमुख नेता ईशान चंद्र राय और शंभू पाल थे। ये दो नाम जरूर, नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, ईशान चंद्र राय और शंभू पाल। आंदोलनकारियों का उद्देश्य था कि साहूकार ऋणदाताओं के पास रखे हुए ऋण पत्रों, डिग्रियों आदि को छीनकर नष्ट करना और साहूकारों के साथ व्यक्तिगत हिंसा का प्रयोग केवल तभी हुआ जब वे दस्तावेज को बचाने बचाना चाह रहे थे। और सरकार द्वारा इस विद्रोह के कारणों और प्रकृति को जांचने के लिए नियोग आयोग ने नियुक्त आयोग ने गरीबी और इसके परिणाम स्वरूप किसानों की ऋणग्रस्तता को ही विद्रोह का एकमात्र कारण बताया। आयोग की सिफारिश पर सरकार द्वारा पारित कृष्ण कृषि राहत अधिनियम 1873 व्यवस्था दी गई और सिविल प्रोसीडर के क्रियान्वयन के अंतर्गत किसानों की जमीनों को जब्त नहीं किया जाएगा। पायना पावना विद्रोह की प्रमुख विशेषता थी इसका कानून के दायरे में रहना। किसानों की यह लड़ाई केवल जमींदारों से थी और कई बुद्धिजीवी वर्ग ने भी इसका साथ दिया और इसमें बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, रमेश चंद्र दत्त प्रमुख थे। 1885 में बंगाल काश्तकारी कानून बनाकर रैयतों को संरक्षण भी प्रदान किया गया था और ये 1885 का वही साल है जब कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी।
आंदोलनकारियों का नारा था कि हम महारानी और सिर्फ महारानी की रियत होना चाहते हैं। और फिर आप दक्कन का विद्रोह देख लीजिए, आप देखेंगे कि अठारह सौ सड़सठ में सरकार द्वारा लगान की दर में पचास परसेंट प्रतिशत की वृद्धि कर देने और कई वर्ष से लगातार फसल की खराब होने के कारण किसानों को लगाएगी की अदायगी हेतु साहूकारों पर निर्भर होना पड़ा। और इस तरह का देखिए आंदोलन को आप लोगों को समझना है या किसी घटना को समझना है तो उसकी जगह अपने आसपास जो परिवेश फैला हुआ है ना उसे जोड़ कर देखा करिएगा। अब आप सोचिए कि आप कृषि पर टैक्स बढ़ा दें, आज के समय में उदाहरण ले लीजिए, और आप देखिए कि फसल खराब होती आ रही हो कुछ सालों से आपसे, लेकिन फिर भी आप देखिए आपसे टैक्स वसूला जा रहा हो, तो आप बिचौलियों पर निर्भर रहते हैं, जो व्यापारी सेठ होते हैं ना उन पर निर्भर रहते हैं। और आज के समय में देखिए आज और या उस समय के देखिए आप लोग कि सेठ के पास अगर आप लोगों ने ऋण ले लिया, कर्ज ले लिया, तो उसका कर्ज इस जन्म में तो संभव ही नहीं है। वो आप देखते हैं कि कितना ज़्यादा ब्याज लेता है। दक्कनी साहूकारों में अधिकांश बाहरी मारवाड़ी और गुजराती थे और जिनसे लगान अदायगी के लिए किसानों को कर्ज लेना होता था और कर्ज देने के बदले साहूकार किसानों के घर और जमीन को रहन रखते थे और इस तरह किसान बिल्कुल महाजनों के चंगुल में होता था। और परिणाम स्वरूप महाराष्ट्र के पुणे और अहमदनगर के दक्कन जिलों में किसानों ने साहूकारों के खिलाफ विद्रोह कर दिया और दक्कन कृषि राहत अधिनियम अठारह सौ उन्यासी द्वारा किसानों को साहूकारों के विरुद्ध कुछ संरक्षण प्रदान किया गया और जस्टिस रानाडे के नेतृत्व में पूना सार्वजनिक सभा ने किसानों की मांगों को उचित ठहराया था। फिर आप देखेंगे फड़के आंदोलन, क्या फड़के आंदोलन, इसमें आप देखेंगे कि वासुदेव बलवंत फड़के आंदोलन के लिए प्रेरित करने वाले कारण कारण थे। महादेव महादेव गोविंद रानाडे का धन के बहिर्गमन पर दिया गया व्याख्यान अठारह सौ छिहत्तर सतहत्तर में पश्चिमी भारत में पड़ने वाले भयंकर अकाल इसके कारण थे। फड़के ने रामोसी और महाराष्ट्र के ग्रामीण इलाकों में रहने वाले किसानों के से एक संगठन बनाया और जिसके सहयोग से उन उसने डकैतियां डालकर धन एकत्रित किया और संचार व्यवस्था को तहस नहस करना, विद्रोह करना आदि को अपना लक्ष्य बनाया। और फड़के ने हिंदू राज्य की स्थापना का नारा भी दिया था। किसने? फड़के ने। और आप देखेंगे 1880 में फड़के को गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया गया था, जहां तीन वर्ष बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। कई लोग कहते हैं कि जो इस तरह की गिरफ्तारी होती थी उसके बाद मौत हो जाती थी, इन्हें मार दिया जाता था। चंपारण सत्याग्रह और सबसे महत्वपूर्ण है, आप देखिए इससे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। चंपारण बिहार में आपको देखने को मिलेगा। किसानों ने से अंग्रेज बागान मालिकों ने एक करार कर रखा था जिसके अंतर्गत किसानों को अपने कृषिजन्य क्षेत्र में यानी कि अपनी खेती पर तीन बीसवें भाग पर नील की खेती करने करनी होती थी। इस पद्धति को तीन कटिया पद्धति के नाम से जानते थे।
और तीन बीसवा भाग, ये याद रखिए आप लोग। और 19वीं सदी के अंतिम दिनों में रासायनिक रंगों की खोज और उसके प्रचलन से नील के बाजार में गिरावट आने लगी और जिससे नील बागान मालिक चंपारण क्षेत्र के अपने नील कारखानों को बंद करने लगे और इसी के विरुद्ध में आप देखिए आंदोलन शुरू होता है। मान लीजिए कि आपसे कहा जाए कि आप देखिए अभी जो तीन कृषि कानून आए थे ना, इसमें यह भी प्रॉब्लम बनी हुई थी कि आप देखिए कि किसी से आपने करार कर लिया कि आप आलू की खेती कर रहे हैं, दस रुपये किलो आपका आलू खरीदा जाएगा, आप अपनी अधिकतर खेती पर आलू की खेती करिए, और मान लीजिए कि आलू की मतलब मांग कम हो जाए या आप देखिए उसे और कहीं से सस्ता आलू मिल जाए तो आपका आलू तो बर्बाद जाएगा। तो यहाँ भी आप देखिए कि नए नए रंगों का एक तरह से खोज हुई रासायनिक रंगों की, तो नील की खेती में खेती नील की जो ज़रूरत थी वो कम होने लगी। और आप देखिए यहाँ की जो भी मालिक थे नील बागान और उनके आसपास आप देखिए कारखाने थे वो बंद हो गए। तो आप समझ सकते हैं किसानों की क्या हालत रही होगी। करार या समझौता जो किसानों ने किया था से मुक्त करने के लिए कांग्रेस अंग्रेज बागान मालिकों से भारी लगान की मांग की और परिणाम स्वरूप विद्रोह होगा। क्या हो गया? विद्रोह हो गया। गुस्सा आना स्वाभाविक सी बात रहती है। और 1917 में चंपारण की राजकुमार शुक्ल ने चंपारण किसान आंदोलन का नेतृत्व गांधी जी को सौंपने के लिए लखनऊ में उनसे मुलाकात की और गांधी जी के चंपारण पहुंचने पर वहां के प्रशासन ने उन्हें जिला छोड़ने का आदेश दिया, लेकिन गांधी जी ने सत्याग्रह की धमकी दे डाली और जिससे डरकर आदेश वापस लिया गया। और भारत में सत्याग्रह का प्रयोग का गांधी जी द्वारा किया गया यह प्रथम प्रयास था। चंपारण में गांधी जी के साथ राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर, महादेव देसाई, नरहरि पारिख, जेबी कृपलानी थे। और चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के कुशल नेतृत्व से प्रभावित होकर रविन्द्रनाथ टैगोर ने उन्हें महात्मा गांधी की उपाधि दी थी, महात्मा की। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता है। महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। किस घटना के कारण? जो चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के कुशल नेतृत्व के कारण उससे प्रभावित होकर। और ऐसा माना जाता है कि चंपारण को, यहाँ के किसानों को गांधी जी की जरूरत थी और गांधी जी को इस तरह की किसी जगह की जरूरत थी कि वहां से वो आगे बढ़ सकें। और इनका पहला ये क्या होता है? आंदोलन होता है, सत्याग्रह होता है। खेड़ा सत्याग्रह होता है। फिर गुजरात की घटना है। गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों ने सरकार के विरुद्ध हुए लगान की वसूली के खिलाफ गांधी जी के नेतृत्व में आंदोलन किया। यानी वसूली मतलब टैक्स समझ लीजिए। 1917-18 में फसल खराब होने के बाद भी खेड़ा के किसानों से लगान की वसूली की जा रही थी और खेड़ा के कुनबी पाटीदार किसानों ने सरकार से लगान में राहत की मांग की, लेकिन कोई रियायत नहीं, नहीं मिली। एक तरह से आप देखिए कि हमारी फसल बर्बाद हो जाए और टैक्स बराबर वसूला जा रहा हो, तो आप देखिए कि किसान अगर उनके पास जाते हैं कि आप टैक्स कम कर दीजिए, हमारी हमारी फसल बर्बाद हो गई, फिर भी अगर टैक्स कम नहीं होता है तो आप सभी जानते हैं कि गुस्सा आना स्वाभाविक सी बात होती है।
गांधी जी ने किसानों को लगान अदा करने का सुझाव दिया और गांधी जी ने खेड़ा आंदोलन की बागडोर 22 मार्च 1918 को संभाली और गांधी जी के सत्याग्रह के आगे लाचार सरकार ने इस आशय का गोपनीय दस्तावेज जारी किया, लगान उसी से वसूली जाए जो देने में समर्थ हो। यानी कि आप देखिए इन्हें अंग्रेजों को झुकना पड़ा और इन्हें एक बात कहनी पड़ी कि जो दे सकता है टैक्स, लगान दे सकता है वो दीजिए, अगर नहीं दे सकते हो मत दीजिए। गांधी जी के नेतृत्व में आंदोलन सफल रहा। फिर बारदोली सत्याग्रह होता है। ये सूरत गुजरात के बारदोली तालुके में 1928 में किसानों द्वारा लगान ना अदायगी का आंदोलन चलाया गया था। गुजरात के किसान आंदोलन ने कुनबी पाटीदार जातियों के भूस्वामी किसानों से ही नहीं बल्कि कालिप राज काले लोग जनजाति के लोगों से भी लोगों ने भी हिस्सा लिया इसमें। कालिप राज राजनीति की पद, जनजाति की हाली पद्धति के अंतर्गत उच्च जातियों को यहाँ की यहाँ पुश्तैनी मजदूर के रूप में काम करते थे और जिसके बदले उन्हें जीने भर का भोजन और तन ढकने का कपड़ा दिया जाता था। और बारदोली बारदौली के मेहता बंधुओं कल्याण जी, कुंवर जी और दयाल जी ने किसानों के समर्थन में 1922 से ही आंदोलन चलाया था। इन तीन को नाम ये भी याद रखना है, कल्याण जी, कुंवर जी और दयाल जी, ठीक है। लेकिन कालांतर की कपास की कीमत गिरने के बाद भी बंबई सरकार द्वारा लगान में 30% वृद्धि की वृद्धि प्रतिशत की वृद्धि दर्ज कर देने के बाद मेहता बंधुओं ने लगान अदायगी रोक नामक सत्याग्रह चलाया और जिसका नेतृत्व गांधी जी ने वल्लभ भाई को प्रदान किया था, वल्लभ भाई पटेल को। 1927 में काल कालिप राज्यों के वार्षिक सम्मेलन की अध्यक्षता करते हुए महात्मा गांधी ने कालिप राज्यों को रानी परा, पराज की उपाधि प्रदान की और 4 फरवरी 1928 को बारदौली किसान सत्याग्रह का नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने संभाला। बढ़ी हुई लगान के विरुद्ध सरकार को पत्र लिखकर पटेल ने जांच कराने की मांग की। पटेल द्वारा लगाए ना लगान ना अदायगी हेतु किसानों को संगठित किए जाने के बाद किसानों ने हिंदू मुस्लिम गीता और कुरान पर हाथ रखकर लगान ना देने की कसम खाई। आप देखिए इस समय कितनी एकता थी। वायसराय इरविन ने भी बंबई के गवर्नर विल्सन को मामले को शीघ्र निपटाने का निर्देश दिया और सरकार ने ब्रूमफील्ड और मैक्सवेल को बारदौली मामले की जांच का आदेश दिया। जांच रिपोर्ट में बढ़ी हुई तीस प्रतिशत लगान को अवैध करा दिया। सरकार ने लगान को घटाकर छह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत कर दिया। वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में बारदौली का सफल किसान आंदोलन संपन्न हुआ। और ये पॉइंट जरूर याद रखिएगा, बारदौली सत्याग्रह के समय ही यहाँ की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। फिर आप देखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से आप लोग जानने लगे। संयुक्त प्रांत का किसान आंदोलन ये भी देख लीजिए। आप देखेंगे कि अवध, आगरा अवध क्षेत्र के जमींदारों उपनिवेशवादी व्यवस्था से किसानों का अत्यधिक शोषण किया और 1920 में जमींदारों ने किसानों से मनमाना लगान वसूल किया और अवध में होम रूल लीग के कार्यकर्ता काफी सक्रिय थे। गौरी शंकर मिश्र, इंद्र नारायण द्विवेदी और मदन मोहन मालवीय के प्रयासों से 1918 में उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन होता है और प्रतापगढ़ जिले की एक जागीर में नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार संगठित कार्रवाई की पहली घटना थी। बहुत जल्द ही किसान आंदोलन की बागडोर महाराष्ट्र से आए बाबा रामचंद्र ने संभाल ली और बाबा रामचंद्र के प्रयास से 1920 में प्रतापगढ़ में एक समानांतर गठन संगठन अवध किसान सभा का गठन हुआ और प्रतापगढ़ जिले का रूर गांव किसान सभा की गतिविधियों का मुख्य केंद्र बन गया। क्या बन गया? केंद्र बन गया। और फिर आप देखेंगे कि ये कुछ और घटनाएं हैं। उन्नीस सौ इक्कीस बाईस में अवध के किसानों ने एक आंदोलन चलाया। इसके प्रमुख नेता मदारी पासी और सहरेब थे। इस आंदोलन में छोटे मोटे जमींदार भी शामिल थे। राजस्थान के बिजौलिया क्षेत्र में बिजौलिया आंदोलन चला। यहाँ के जागीरदार किसानों से चौरासी प्रकार के लगान वसूल करते थे और यहाँ पर भूप सिंह, विजय सिंह पाठक ने सत्याग्रह प्रारंभ किया था। पुनप्रा और वायलार केरल का संघर्ष किसानों मजदूरों का मिला जुला संघर्ष था ये। तेलंगाना कृषक आंदोलन भारतीय इतिहास के सबसे लंबे छापामार कृषक युद्ध का साक्षी बना। 1927 में स्वामी सहजानंद सरस्वती के प्रयासों से बिहार किसान सभा का गठन हुआ था। 1928 में एनजी रंगा ने आंध्र प्रांतीय किसान सभा का गठन किया। 1936 में अखिल भारतीय किसान संगठन बना, जिसे अखिल भारतीय किसान सभा नाम दिया गया। और पहली अखिल भारतीय किसान सम्मेलन 11 अप्रैल 1936 में लखनऊ में हुआ। स्वामी सहजानंद सरस्वती इसके अध्यक्ष, प्रोफेसर एन जी रंगा महासचिव इसके बने। और इस सम्मेलन में जवाहरलाल नेहरू ने भी भाग लिया और भाषण दिया था। भारत के इतिहास में पहली बार किसानों ने देश भर में उन्नीस सौ उनतालीस में मई दिवस मनाया था। और किसानों को आंदोलन के लिए प्रशिक्षित करने के लिए 1938 में आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में नेदुब्रोलू ने पहला भारतीय किसान स्कूल भी खोला था। तो ये छोटी छोटी घटनाएं इन्हें जरूर आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग किसान आंदोलन के स्वरूप की बात करें कि इनका स्वरूप कैसा रहा, तो ब्रिटिश भारत में होने वाले कृषक आंदोलन के स्वरूप को लेकर विद्वानों में मत भिन्नता रही है। अलग अलग विद्वान अलग अलग बातें कहते हैं इसके संदर्भ में। कृषक आंदोलन का स्वरूप समय के साथ बदलता रहा है और सशक्त जन विद्रोह के रूप में शुरू हुए कृषक आंदोलन ने अंततः स्वतंत्रता आंदोलन में सहभागी का रूप ग्रहण कर लिया और 1920 के बाद होने वाले कृषक आंदोलन को व्यापक जन समर्थन मिला। और कृषक आंदोलन का स्वरूप चाहे जो भी रहा हो, परंतु उनका लक्ष्य हमेशा शोषण से मुक्ति ही रहा है। आप देखिए कहीं का भी किसी भी तरह का आंदोलन चल रहा हो किसानों का, उनका एक ही उद्देश्य था कि अंग्रेजों से और आप देखिए उनका जो शोषण हो रहा है उससे उनका उन्हें छुटकारा मिले।
कृषकों ने जमींदारों, साहूकारों, विदेशी शोषकों का विरोध किया तो किंतु भूमि पर अपने अधिकारों को मुखर ढंग से नहीं रख पाए। और 1920 के बाद तथा विशेषकर कांग्रेस शासन के 28 माह के दौरान कृषक भूमि पर अपने अधिकारों को लेकर जागरूक भी हुए। आप देखिए यही छोटे छोटे जो आंदोलन हो रहे हैं, इन्हीं का परिणाम था कि एक एक बड़ा आंदोलन खड़ा हुआ और अंततः अंग्रेजों को छोड़कर भागना पड़ा। अठारह से पूर्व कृषक विद्रोहों का स्वरूप सशक्त क्रांति के जरिए शोषण से मुक्ति थी और कृषकों में भूमि पर अपने अधिकारों को लेकर जागरूकता की कमी थी। उन्होंने देसी व विदेशी शोषकों के विरुद्ध सशक्त संघर्ष का सहारा लिया और चूंकि इस समय किसानों का आंदोलन संगठित नहीं था और सरकार द्वारा इसे निर्ममतापूर्वक से दबा दिया गया और देसी शोषकों के मामले में भी सरकार ने जमींदारों का ही पक्ष लिया। अब आप ही सोचिए कि दो चार लोग मिलकर आंदोलन कर रहे हैं या एक क्षेत्र में आंदोलन चल रहा है, तो अंग्रेजों के लिए जो सरकार थी उस समय की, उन्हें दबाने में आसानी होती थी। अभी आप देख लीजिए, अगर एक छोटे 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 हिस्से में आप देखिए आंदोलन चलता, किसान आंदोलन, तो वो असफल हो जाता। लेकिन आप देखिए इकट्ठे हुए किसान, तो उन किसानों को दबा पाना, हटा पाना एक बड़ी बात होती है। तो ऐसा ही हुआ। अठारह सौ अट्ठावन के पश्चात तथा 1920 के पूर्व होने वाले विद्रोहों का स्वरूप अधिकांशतः शांतिपूर्ण एवं कभी-कभी सरकार समर्थक भी था और जिसका उदाहरण पावना विद्रोह है। इस कालावधि में कालावधि में किसानों का विरोध मुख्य रूप से जमींदारों, साहूकारों, महाजनों से था और एकमात्र नील विद्रोह अंग्रेज नीलों के विरुद्ध था। और इस समय तक किसान अपने कानूनी अधिकारों के प्रति जागरूक हो चुके थे, परंतु फिर भी किसानों का विरोध जमींदारों और साहूकारों के शोषण के विरुद्ध ही सीमित था, न कि जमींदारी व साहूकारी प्रथा के विरुद्ध था। पावना एवं दक्कन दक्कन उपद्रव के परिणाम स्वरूप रैयतों के हितों की सुरक्षा के लिए सरकार ने अठारह सौ पचासी में का बंगाल काश्तकारी अधिनियम और अठारह सौ उन्यासी का दक्कन कृषक राहत अधिनियम पारित किया था। और आप देखिए आंदोलन हुआ तो इसके कुछ फायदे भी मिले, सरकार को सुधार करना पड़ा, झुकना पड़ा कई जगह। 1920 के पश्चात होने वाले कृषक आंदोलन का स्वरूप स्वतंत्रता आंदोलन में सहभागी का था और 1920 के बाद जो किसानों को योग्य नेतृत्व मिला और उन उनमें अपने अधिकारों को लेकर व्यापक चेतना का विकास भी हुआ। किसानों में संगठन की भावना का विकास हुआ, अनेक किसान संगठन बने और 1920 के असहयोग आंदोलन में कृषकों और उनके संगठनों ने महती भूमिका निभाई। और स्वाधीनता आंदोलन में किसानों की भूमिका को देखते हुए 1920 में कांग्रेस ने भी किसान संगठनों के निर्माण को प्रोत्साहन दिया। और 1928 का बारदोली सत्याग्रह ऐसे समय पर शुरू किया गया जब देश में साइमन कमीशन कमीशन का बहिष्कार हो रहा था। ऐसे में औपनिवेशिक सत्ता को दो मोर्चों पर एक साथ लड़ना पड़ा और देसी रियासतों में चलने वाले स्वाधीनता आंदोलन में कृषक आंदोलन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1946 का तेलंगाना का किसान आंदोलन एक इसका एक सर्वोत्तम उदाहरण है और तेलंगाना के किसानों ने हैदराबाद रियासत को भारत का अंग बनाने के लिए सबसे लंबा छापामार कृषक क्या छापामार कृषक युद्ध लड़ा और 1942 तक किसान आंदोलन और राष्ट्रीय आंदोलन साथ साथ चलते रहे और इनका उद्देश्य भारत की स्वाधीनता था। एक बात और जान लीजिए आप लोग, देखिए कोई भी आंदोलन हो, चाहे आदिवासियों का हो, चाहे आप देखिए नाई धोबी लोगों का हो, या आप देखिए किसानों का हो, या फिर आप देखिए किसी और कारण से कोई आंदोलन हो, उनकी समझ में 1920 आते आते ये समझ चुके थे वो कि आप देखिए उनका शोषण अलग अलग तरीके का हो सकता है, लेकिन उनका शोषण सभी का हो रहा है। और अब आप देखिए सभी लोग एक होने लगे, मिलने लगे, एकता में भरोसा करने लगे और इसीलिए आप देख रहे हैं कि अब आंदोलन सफल होने का प्रतिशत बढ़ने लगा। किसान आंदोलन की अगर महत्व की बात करें, क्या महत्व रहा? भारत के मुक्ति संघर्ष में किसानों मजदूरों के वर्गीय संघर्ष की महत्वपूर्ण भूमिका रही है और स्वतंत्रता संघर्ष की दिशा एवं प्रगति पर तथा उसके विचारा विचारधार विचारधारात्मक विकास पर किसान संघर्षों का प्रभाव पड़ा। और अठारह के पश्चात कृषक आंदोलन जमींदार एवं जमींदारी प्रथा के विरुद्ध ना होकर शोषण के विरुद्ध थे और उनकी महत्ता को उपयुक्त आधार पर नकारा नकार दिया जाता है। इस बात को ध्यान में ध्यान दिया जाना चाहिए कि चाहिए कि कोई भी आंदोलन एकाएक व्यापक या महत्वपूर्ण नहीं होता है, बल्कि उसका क्रमिक रूप से विकसित होता है। और बीसवीं सदी में गांधी जी के नेतृत्व में स्वाधीनता संघर्ष का देश के प्रत्येक क्षेत्र और वर्ग में प्रचार प्रसार हुआ और ऐसे में किसान आंदोलन भी स्वाधीनता आंदोलन से अछूता ना रहा, बल्कि किसान संगठनों ने कांग्रेस कांग्रेस के साथ कंधे से कंधे कंधा मिलाकर आज़ादी के लिए लड़ाई भी लड़ी। और किसान आंदोलन की महत्ता उनकी संगठन क्षमता, धर्मनिरपेक्ष चरित्र, औपनिवेशिक शासन द्वारा कानून निर्माण, स्वाधीनता संघर्ष में भागीदारी के रूप में दिख, दिखती है। और प्रारंभिक दौर में किसान आंदोलन संगठित नहीं थे और अठारह सौ उनसठ में नील आंदोलन में किसानों ने जबरदस्त एकजुटता का परिचय दिया और इसको व्यापक रूप से गांधी जी के आगमन के बाद मिला व्यापक रूप। और 1918 में महात्मा गांधी के नेतृत्व में चंपारण और खेड़ा सत्याग्रह ने किसानों को संगठित करने की संभावनाओं को जन्म दिया। और 1920 के दशक में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तत्वाधान में किसान सभाओं को संगठित किया गया। 1920 में अवध किसान सभा, 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया गया। और किसान संगठनों के माध्यम से किसानों ने जमींदारों, साहूकारों और शोषक सरकार को झुकने पर मजबूर किया। तो ये सफलता ही नहीं है, वो क्या है? किसान आंदोलन का महत्व उनके धर्मनिरपेक्ष चरित्र के कारण भी है। किसान आंदोलन में शासक, कृषक और अधिकांश नेतृत्वकर्ता अशिक्षित थे, परंतु मोपला विद्रोह को छोड़कर अधिकांश आंदोलन के नेतृत्व और भागीदारी के सभी स्तरों पर हिंदू मुस्लिम किसानों ने कंधे से कंधा मिलाकर काम किया। और पावना विद्रोह में अधिकांश किसान मुसलमान थे और जमींदार तथा जमींदार हिंदू थे, फिर भी आंदोलन को धर्म के आधार पर संगठित नहीं किया गया था। किसान आंदोलन के इस धर्मनिरपेक्ष चरित्र ने कहीं ना कहीं स्वाधीनता आंदोलन में भागीदारी के स्तर पर सभी धर्मों और वर्गों के मध्य मजबूती प्रदान की।
और किसान आंदोलनों की एक अन्य महत्ता किसानों का अपना अधिकारों के प्रति जागृत होना, सरकार द्वारा किसानों के संरक्षण के लिए कानून का निर्माण था। और अठारह सौ उनसठ के नील विद्रोह के पश्चात सरकार ने कुछ सुधार लागू करते हुए 1860 में रैयतों को कानूनी संरक्षण से संबंधित अधिसूचना जारी की। और इसी प्रकार पावना विद्रोह के पश्चात अठारह सौ पचासी में बंगाल काश्तकारी कानून बनाया गया। तब तक किसान कानूनी किसान कानूनी अधिकारों के प्रति जागरूक हो गए थे और कानूनी लड़ाई लड़ना सीख चुके थे। और 1875 के दक्कन उपद्रव के पश्चात अठारह सौ उन्यासी का दक्कन कृषक राहत अधिनियम पारित किया गया और जिसके माध्यम से किसानों को महाजनों के खिलाफ कुछ संरक्षण भी प्रदान किया गया। और 1921 में अवध मालगुजारी अधिनियम पारित किया गया। और इस प्रकार आप देखेंगे उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस में बिहार काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ अड़तीस में उड़ीसा काश्तकारी अधिनियम और उन्नीस सौ उनतालीस में संयुक्त प्रांत काश्तकारी अधिनियम पारित किए गए। आप देखिए, कोई भी आंदोलन होता है तो उसके बारे में लोगों को पता चलता है और लोगों को भी पता चलता है कि उनके अधिकारों की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, कौन सा मुद्दा उठाया जा रहा है। तो ये जागरूकता फैलती है इससे। और 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किसानों की किसानों के प्रति सकारात्मक रणनीति के फलस्वरूप किसान आंदोलन राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन का हिस्सा बनकर उभरे। और किसान वर्ग की स्वाधीनता आंदोलन में भागीदारी से एक तरफ जहां कांग्रेस का जनाधार बढ़ा, वहीं दूसरी तरफ स्वाधीनता संग्राम को मजबूती मिली। किसान आंदोलन राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के साथ अविच्छिन्न रूप से जुड़ा रहा और किसान आंदोलन उन्हीं क्षेत्रों में उमड़े जहां पर राष्ट्रीय आंदोलन पहले से स्थापित हो गया था। किसान आंदोलन के नेता वर्ग आधार पर किसानों के संगठन का संदेश ही नहीं फैला रहे थे, बल्कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए संघर्ष की जरूरत पर भी बल दे रहे थे। किसानों ने 1920 के असहयोग आंदोलन से लेकर 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन तक स्वाधीनता संघर्ष में अपनी सशक्त उपस्थिति भी दर्ज करवाई थी। तो ये किसानों की महत्ता हो गई, महत्व हो गया। आप लोग विशेषताएं भी जान लीजिए कि आखिर इन किसान आंदोलन की विशेषताएं क्या थीं। तो 1920 के पूर्ववर्ती किसान आंदोलन की विशेषता यह थी कि एक तो वे अधिकांश असंगठित थे, यानी कि उनके उनमें एकता नहीं थी, संगठित नहीं थे। दूसरों उन, दूसरे उनको पढ़े लिखे लोगों का नेतृत्व प्राप्त ना था और इसीलिए आप देख रहे हैं कि वो असफल हो जा रहे थे, वो कमजोर पड़ जा रहे थे। तीसरे, उन्हें मार काट का आश्रय लिया था उन्होंने। और आप सभी जानते हैं कि देखिए, अगर आंदोलन हिंसक होता है, कोई भी आंदोलन, तो वो सफल होने के चांस कम रहते हैं उसमें। और इस समय तक आंदोलन, जन आंदोलन के विषय में किसी को भी पता नहीं था। और यह भी बात थी कि ये विद्रोह और आंदोलन पहले से तैयारी करके नहीं किए गए थे।
और पहले से रणनीति नहीं बनाओगे तो वो भी असफल ही रहेगा। जब किसानों पर होने वाले जुल्म असह्य हो जाते थे तो उन्हें अपने त्राण का कोई दूसरा रास्ता नहीं दिखता था, तो वे एकाएक उबल पड़ते थे। उपस्थिति उन्हें इतदर्थ विवश करती थी तथा जमींदार और शोषक अपने घोर जुल्मों के द्वारा इन्हें इस हिंसा के लिए विवश करते थे और यही उनकी कमजोरी थी और इसी से वे दबा दिए गए और विफल रहे। हालांकि इन किसान आंदोलन का एक सुखद पहलू यह था कि किसानों के हितों की रक्षा के लिए अनेक कानून बने। खेड़ा, चंपारण और युक्त प्रांत का पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संचालित आंदोलन शांतिपूर्ण होने के साथ ही उदत्त नेताओं के हाथों में रहा और यद्यपि संगठित रूप से उसे भी नहीं दिया जा सका। और फिर भी आप देखें 1920 के बाद किसान आंदोलन को पठित नेतृत्व के कारण भी उन सबको कमोबेश प्रत्यक्ष सफलता मिली और उनके क्षेत्र और उद्देश्य जितने ही संकुचित व्यापक थे, उनमें जैसे शक्ति थी तदनुकूल ही उन्हें कम या अधिक सफलता मिली। क्या मिली? सफलता मिली। आप देखेंगे कि 1920 ईस्वी के पूर्व के किसान आंदोलन में दृढ़ता नहीं आ सकी और उसे जो पूर्ण संगठित रूप मिल नहीं सका उसके दो बड़े कारण थे। एक कौन कौन से कारण थे दो बड़े, और जिसका उल्लेख अब तक किया ना जा सका। एक तो किसान जनता में आत्मविश्वास नहीं था और सदियों से कुचले पिसे किसान आत्मविश्वास खो चुके थे और विश्वासपूर्व पूर्वक सामूहिक रूप से खम ठोक कर अपने उत्पीड़कों से लड़ नहीं सकते थे और फलता एक बार विफल होने पर हिम्मत हार गए और शांत बैठ जाते थे। कौन? किसान लोग। और आंदोलन चलाने के लिए बहुसंख्यक गठित कार्यकर्ता और नेता भी नहीं प्राप्त थे और ऐसे नेता और कार्यकर्ता जिन्हें आत्मविश्वास हो और जो धुन के पक्के हों कि लक्ष्य तक पहुंचकर ही दम लें, ये दोनों दो मौलिक कमियां उस समय के किसान आंदोलन में थी और जिन्हें असहयोग आंदोलन ने पूरा कर दिया। आज भी तो आप देखिए हमारे हमारे पास स्वतंत्र न्यायपालिका है, स्वतंत्र सरकार है। आज भी आप देखिए सरकार के खिलाफ आप लोग आवाज़ उठाते हैं तो आप लोगों को कितना प्रताड़ित किया जाता है, कितनी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो उस समय समझिए आप लोग उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले आप लोग चले जाइए, आप देखिए कि ना तो हमारे पास स्वतंत्र सरकार थी और ना ही हमारे पास कोई स्वतंत्र न्यायपालिका थी कि हम लोग अपने अधिकारों के लिए उनके पास जा सकें। वहाँ तो जो आप देखिए उस सरकार ने तय किया वही सब था। तो ये सभी प्रॉब्लम बनी हुई थी, समस्याएं थी। 1921 में बड़ी से बड़ी शक्तिशाली और शस्त्रास्त्र सुसज्जित सरकार को एक बार निहत्थे किसानों ने हिला दिया। और यह भी एक बात कुछ देर में हुई, क्योंकि आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय निश्चय के लिए समय और मन की आवश्यकता होती है।
और मनन की आवश्यकता होती है और तथापि ये हुई अवश्य। इसलिए और राजनीतिक उलझनों के चलते भी संगठित किसान आंदोलन किसान सभा के रूप में 1926-27 में बिहार में तथा अन्यत्र शुरू हुआ और 1928 का बारदौली का आंदोलन भी इसी का परिणाम था। वह वह सफल भी रहा और इस प्रकार हम आधुनिक संगठित किसान आंदोलन के युग में प्रवेश करते हैं और असहयोग आंदोलन में हमें सारे देश को जो जन आंदोलन का मूक सबक सिखाया और अपार शक्ति हृदय हृदयगम कराई, उसके फलस्वरूप आगे चलकर किसान आंदोलन को भी जन आंदोलन का रूप मिला। यह सबसे बड़ी बात थी। क्या थी? सबसे बड़ी बात थी। और असहयोग आंदोलन, असहयोग के कारण कांग्रेसी लोग प्रांतीय काउंसिल से बाहर रहे और फलता मद्रास, बंबई आदि में आप ब्राह्मण दल के मंत्री बने और उन्होंने अपना प्रभुत्व जमाया और उसे कायम रखने के लिए उन्हें, उन्हीं लोगों ने आंध्र में आंध्र प्रांत प्रांतीय रैयत एसोसिएशन के नाम से एक किसान सभा 1923-24 में बनाई, मगर उसकी कोई विशेष उपलब्धि ना रही, रही। और बिहार में सहजानंद सरस्वती ने अपने कांग्रेसी साथियों के सहयोग से 1927 में नियमित रूप से सदस्यता के आधार पर किसान सभा की स्थापना पटने जिले, पटना जिले में करके धीरे धीरे उन्नीस सौ उनतीस में उसे बिहार प्रांतीय किसान सभा का रूप दे दिया। और उस समय बिहार की काउंसिल में किसान हित विरोधी एक बिल सरकार की ओर से पेश किया गया था और जरूरत इस बात की थी कि किसानों, किसान उसका संगठित विरोध करें, एक होकर विरोध करें। और इसलिए कांग्रेसी नेताओं ने बिहार प्रांतीय किसान सभा की जरूरत महसूस की और इसलिए उनका जन्म, उनका, उसका जन्म हुआ और उसमें कांग्रेस के सभी लीडर शामिल थे और सिवाय स्वर्गीय ब्रज किशोर बाबू के। सभा का काम खूब जोरों से चला और अंत में सरकार को वह बिल लौट, लौटा लेना पड़ा और वापस लेना पड़ा। आगे चलकर सभा को और भी संघर्ष करने पड़े। आप देखेंगे उन्नीस सौ अठारह उन्नीस में इलाहाबाद इलाहाबाद में श्री पुरुषोत्तम दास जी टंडन की देखरेख में किसान आंदोलन शुरू हुआ और उसमें कुछ काम भी किया और उसके बाद असहयोग के उपरांत कांग्रेस जन इस काम में और भी लगी और जहां यहाँ तक कि 1932 के सत्याग्रह से पूर्व वहां की प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ही एक किसान समिति के द्वारा किसानों में आंदोलन चलाती रही तथा जरूरत होने पर उन्हें करबंदी के लिए भी तैयार करती रही और जिसके फलस्वरूप वहां किसानों ने 1932 में कांग्रेस संघर्ष में करबंदी की को तेजी से चलाया। टंडन जी ने उसके बाद प्रयाग में केंद्रीय किसान संघ की स्थापना की, जो भावी अखिल भारतीय किसान सभा के सूत्र के रूप में था। पंडित जवाहरलाल नेहरू और टंडन, पंडित नेहरू और आप देखेंगे टंडन जी प्रभृति कांग्रेस नेता सदा से महसूस करते थे कि किसान संगठन कांग्रेस से अलग रहकर कार्य करें और इसलिए यूपी में पहले किसान समिति बनी और उसके बाद केंद्रीय किसान संघ का जन्म हुआ।
और फिर लखनऊ कांग्रेस के अवसर पर 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की की नियमित रूप से स्थापना हुई। यह बात यह बात अब महसूस की जाने लगी कि संगठित किसान आंदोलन को अखिल भारतीय रूप दे, दिए बिना काम नहीं चलने वाला है। उन्नीस सौ सैंतीस में प्रोफेसर रंगा, उन्नीस सौ उनतालीस में आचार्य नरेंद्र देव, 1940 में बाबा सो, सोहन सिंह भाकना और 1942 में इंदुलाल याज्ञनिक इसके अध्यक्ष थे। इसके बाद कम्युनिस्टों की नीति ने ऐसी परिस्थिति पैदा कर दी कि अकेले वे अकेले रह गए और शेष सभी प्रगतिशील विचार वाले वाम पक्षी उनसे जुदा हो गए। और इस तरह से आप देखिए कि आपका जो आंदोलन हुए, आदिवासी आंदोलन हो या फिर आप देखिए कि आपका किसान आंदोलन हो, आपका कवर हो जाता है। अगली क्लास में हम लोग सन उन्नीस सौ सत्तावन का जो विद्रोह था इसके बारे में बात करेंगे और विस्तार से बात करेंगे। और मुझे लगता है कि अगली क्लास से आपकी हर परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिएगा, फिर बताइएगा कि कितने क्वेश्चंस उस क्लास से पूछे जाते हैं। और भी कुछ सवाल हो, कुछ सुझाव हो तो आप लोग जरूर दीजिएगा, आप लोग बता सकते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, आप अपनी राय जरूर दीजिएगा।